Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. सभी लोग पढ़ रहे हैं चुंबकत्व एवं द्रव्य, इंग्लिश में मैटर एंड मैग्नेटिज्म या मैग्नेटिज्म एंड मैटर करते हैं। चैप्टर पूरा फिनिश करा चुके हैं लगभग लगभग। अब आज है इसका प्रैक्टिस सेशन। प्रैक्टिस सेशन में सबसे पहले शिवलाल दिग्दर्शिका के यहाँ पर कॉलम्स बना लीजिए। पहला चलता अपना वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन, एक या दो नंबर वाले। उसके बाद चलते हैं शॉर्ट आंसर, उसके बाद चलते हैं लॉन्ग आंसर, और उसके बाद चलते हैं न्यूमेरिकल क्वेश्चन, और सबसे लास्ट में एमसीक्यू, सही गलत जोड़ी मिलाओ, खाली स्थान भरो, तमाम। चलिए भैया तो आ जाइए वेरी शॉर्ट आंसर, अति लघुत्तरीय प्रश्न में बताइए क्या पढ़ा दूं। चौथा, किसी पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति चार बटे पाँच है। भाई साहब देखो, चार बटे पाँच चुंबकीय प्रवृत्ति को काई से शो करते हैं। किससे शो करते हैं? काई से शो करते हैं। इस टाइप का एक सिंबल होता है, उसको काई बोलते हैं, है ना। चुंबकीय प्रवृत्ति चार बटे पाँच है। चार बटे पाँच मतलब जीरो पॉइंट एट, चार बटे पाँच जीरो पॉइंट एट मतलब जीरो से लेके वन के बीच में है। बोलो हाँ, चार बटे पाँच मतलब जीरो से लेके वन के, और वन से थोड़ा सा कम है, वन से थोड़ा सा, तो क्या हुआ, अनुचुंबकीय की प्रतिचुंबकीय? वन से थोड़ा सा कम क्या होता था? प्रतिचुंबकीय। अच्छा एक चीज सुन लो भाई साहब, है ना, चार बटे पांच है, आप कह रहे हो प्रतिचुंबकीय, बिल्कुल गलत बोल रहे हो। देखो जीरो से लेके वन के बीच में अगर पीछे जाएगी, ये वो नहीं है, चुंबकीय प्रवृत्ति है ये, ये चुंबकीय प्रवृत्ति है आई। सुन लो अब, आई का मान प्रतिचुंबकीय के लिए, तुम क्या सोच रहे हो पता? तुम सोच रहे हो इसको पारगम्यता। क्या सोच रहे हो? हाँ, तुमने इसको सापेक्षिक पारगम्यता समझ लिया। मेरे बच्चे, ये सापेक्षिक पारगम्यता नहीं है, ये ये सापेक्षिक पारगम्यता नहीं है। सापेक्षिक पारगम्यता हमेशा धनात्मक होती है, हमेशा क्या होती है? धनात्मक होती है। मगर चुंबकीय प्रवृत्ति धनात्मक, ऋणात्मक कुछ भी हो सकती है। समझ में आया? और याद रखो, जीरो से लेके वन के बीच में मतलब कम धनात्मक, मतलब जीरो पॉइंट एट धनात्मक है कि ऋणात्मक? धनात्मक। तो यदि कम धनात्मक है, कम धनात्मक है तो ये होता है अनुचुंबकीय। क्या होता है बेटा? अगर ऋणात्मक है, आंख मूंद करके क्या होता है? और अगर अधिक धनात्मक है तो क्या होगा? लौह चुंबकीय। तो यहां पर ये कैसी दिख रही है? धनात्मक। कैसा है? कम धनात्मक। तो बोलो क्या होगा ये? अनुचुंबकीय। समझ में आ गया? तो नोट करो भैया, ये अनुचुंबकीय है। यार चुंबकीय प्रवृत्ति की बात हो रही है, आपने अनुमान लगा लिया किसका? आपने लगा लिया चुंबकशीलता का, निरपेक्ष चुंबकशीलता लगा लिया आपने, है ना? हाँ, वो नहीं है ये। हाँ, अगला क्वेश्चन देख लो यार। अगला क्वेश्चन है, एक पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति माइनस जीरो पॉइंट फाइव है। बोलो क्या है ये? प्रतिचुंबकीय है, है ना? चुंबकीय प्रवृत्ति दी गई है, तो प्रवृत्ति दी गई है तो उसको अपन काई से शो करते हैं। हाँ ले लो भाई, काई का फॉर्मूला आएगा क्वेश्चन नंबर दस, chi is equal to I upon H. हाँ, एच कहलाता है चुंबकीय बल।
एच होता है चुंबकीय बल, नोट करो।
सर चुंबकीय बल जो एफ़ निकालते हैं।
नहीं वो अलग है, ये माध्यम वाला बल है, एक तरीके से समझाता हूं सुनो, ये अलग है बेटा, वो वो बल नहीं है, वो बल चुंबकीय बल वो अलग है। इसका नाम रुक जाओ, इसका नाम है चुंबकन क्षेत्र कह लो इसको, चुंबकन क्षेत्र, चुंबकीय बल मत कहो, चुंबकन क्षेत्र, क्षेत्र, ये नोट करो, ये नई चीज है बेटा, नोट करो, इसके बारे में बताते हैं अभी, ये नई चीज है। चुंबकन क्षेत्र परिभाषा लिखो, चुंबकीय प्रवृत्ति की परिभाषा लिखो, चुंबकीय प्रवृत्ति की परिभाषा लिखिए, चुंबकीय प्रवृत्ति। आप पहले फीलिंग पकड़ लो चुंबकीय प्रवृत्ति की। ये तुम लोग मान लो पचास बच्चे बैठे हो, बोलो हाँ। अब मैंने बोला ओए सीधे देख, मैंने क्या बोला, सीधे देख, पच्चीस ने मेरी बात सुनी, बाकी ने नहीं सुनी, बोलो हाँ। पच्चीस ने मेरी बात सुनी, बाकी ने नहीं सुनी, मतलब मेरी बात का असर हुआ कि नहीं हुआ? थोड़ा सा हुआ, मतलब मेरा चुंबकीय क्षेत्र फैला थोड़ा सा कि नहीं फैला? फैला, समझ गए ना। मगर मतलब मैंने जो ऑर्डर दिया तुम लोग को, ओए सीधे देख, मतलब सबके सब अणु, सबके चुंबकीय अणु क्या हो जाओ, एक लाइन हो जाओ, क्या हो जाओ, समदिश हो जाओ, क्या हो जाओ, समदिश, अलाइन हो जाओ, समदिश हो जाओ, एक ही दिशा में हो जाओ, समझ गए ना, एक तरीके से हो जाओ। मगर कुछ ने मेरी बात सुनी, कुछ ने मेरी बात, मतलब कुछ के डाइपोल मोमेंट तो नॉर्थ और साउथ भाषा में क्रिएट हो गए, मगर कुछ भी अभी ढीठ लोग बंद लूप बना के क्या हुए थे, बैठे हुए थे। बोलो हाँ, पीछे के बच्चे बंद लूप बना के बैठते हैं ना, बोलो हाँ या ना, नॉर्थ और साउथ जोड़ करके बैठते हैं ना, हाँ, तो ये जोड़ करके बैठे हुए हैं नॉर्थ और साउथ, इनको फर्क नहीं पड़ा। तो मैंने जो यहां से आदेश दिया चुंबकन क्षेत्र का, वो हो गया एच। क्या हो गया, एच। क्या हो गया, एच। मतलब एच चुंबकन क्षेत्र में कुछ मेरे लूप बन गए, हाँ या ना। प्रति एकांक आयतन में बनने वाले चुंबकीय आघूर्ण को बोलते हैं चुंबकीय तीव्रता आई। कल बताया था मैंने, ये क्या नाम था इसका यार, हिंदी में और परेशान, चुंबकन तीव्रता क्या होता है, बिल्कुल सही, मैंने चुंबकीय तीव्रता बोला, होता है चुंबकन तीव्रता, नाम थोड़ा सा बोलने में दिक्कत होती है हिंदी वाले, हाँ ठीक है ना। Intensity of magnetization Hindi English में बोलते हैं और हिंदी में बोलते हैं इसको चुंबकन तीव्रता। तो एच क्षेत्र लगाने पर कितनी चुंबकन तीव्रता बनी, तो एकांक क्षेत्र लगाने पर चुंबकन तीव्रता क्या बनेगी, आई अपॉन, इसी को बोलते हैं चुंबकन प्रवृत्ति। क्या बोलते हैं, चुंबकन, आई अपॉन एच। नोट कर लो और डेफिनेशन लिखो। लिखो किसी पदार्थ में, किसी पदार्थ में किसी पदार्थ में उत्पन्न चुंबकन तीव्रता, उत्पन्न चुंबकन तीव्रता और चुंबकन क्षेत्र के अनुपात को, और चुंबकन क्षेत्र के अनुपात को उस पदार्थ की चुंबकन प्रकृति कहते हैं। उस पदार्थ की चुंबकीय प्रकृति कहते हैं। इसे इसे काई से प्रदर्शित करते हैं। इसे काई, ये देखो ये काई है, एक्स बना के लंबा खींच दो। इसे काई से प्रदर्शित करते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं काई, के आई ई, काई लग गई वाला काई। इसे काई से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। Chi equal to I by H, I by H, chi equal to I by H, ठीक है। अब बच्चों सुनो, जो आई की इकाई होती है वही एच की इकाई आती है, तो इकाई से दोनों की इकाई क्या हो गई, कैंसिल। तो ये आपको शुद्ध नंबर मिलेगा। क्या मिलेगा? शुद्ध नंबर। मतलब यहाँ पर क्या मिलेगा आपको? एक अंक। क्या मिलेगा? अंक, क्योंकि ये अनुपात है। क्या है? अनुपात। लिखो, चूँकि चुंबकीय प्रवृत्ति एक शुद्ध अनुपात है, एक शुद्ध अनुपात है, अतः ये हमें अंक रूप में प्राप्त होगा। अतः ये हमें अंक रूप में प्राप्त होगा। अतः ये हमें अंक रूप में प्राप्त होगा। इसका कोई मात्रक नहीं होता। और वास्तव में हमें ये अंक बताता है कि वास्तव में हमें ये अंक बताता है कि ये अंक बताता है कि यदि पदार्थ को एक चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाए, यदि पदार्थ को चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाए तो यह कितनी दे, यह कितनी जल्दी तो यह कितनी जल्दी चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाए तो यह कितनी जल्दी चुंबकित होगा। तो यह कितनी जल्दी चुंबकित होगा। ठीक है। मतलब ये जो प्रवृत्ति है, ये बताती है कि अगर किसी को रखा जाए चुंबकीय क्षेत्र में तो कितनी जल्दी चुंबकित होगा। समझ में आया? लिखो। ऐसे सुन लो, सबको पता है। प्रतिचुंबकीय मान, प्रतिचुंबकीय पदार्थों के लिए चुंबकन क्षेत्र का मान क्या होगा? सॉरी, आई का काई का मान क्या होगा? ऋणात्मक। काई का मान क्या होगा?
ऋणात्मक।
ऋणात्मक। चुंबकीय प्रवृत्ति का मान प्रतिचुंबकीय के लिए क्या होगा? ऋणात्मक। ऋणात्मक। अनुचुंबकीय के लिए कम तथा धनात्मक। कम तथा और लौह चुंबकीय के लिए ज़्यादा एवं धनात्मक। समझ में आ गया?
सर कुछ सीमा होगी कम कितना कम?
हाँ देखो, ज़ीरो से नीचे नेगेटिव हो गया, बोलो हाँ।
सर।
अगर ज़ीरो से लेके वन के बीच में है, धनात्मक ही है, बोलो हाँ तो ये होगा अनुचुंबकीय।
सर।
क्या है? अगर वन से ज़्यादा है, अगर वन से ज़्यादा है तो क्या होगा?
ज़्यादा।
प्रतिचुंबकीय, लौह चुंबकीय, हाँ। वन से ज़्यादा है तो लौह चुंबकीय। आ गया समझ में? ठीक है ना? तो ये प्रवृत्ति है। अब कैसे समझो, थोड़ी सी और बातें कर ली जाए इसमें। मैंने कहा, ओए, सीधे हो जाओ। पच्चीस सीधे हो गए, पच्चीस सीधे नहीं हुए। कैसा है अनुचुंबकीय? कैसा है?
अनुचुंबकीय।
मैंने कहा, ओए, सीधे हो जाओ। सबने उल्टा मुँह फेर लिया। है बताया था मैंने, प्रतिचुंबकीय पदार्थ क्या होते हैं? तीव्र क्षेत्र से दूर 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 की तरफ़ जाते हैं। हाँ या ना? तो अगर सबने चुंबकीय प्रवृत्ति टेढ़ी कर ली मतलब सारे डाइपोल बनने थे इधर मेरे तरफ़, बन गए उस तरफ़ तो बोलो चुंबकीय प्रवृत्ति क्या होगी? ऋणात्मक। क्या होगी? ऋणात्मक। मैंने कहा, ओए, सीधे हो जाओ, बोल नहीं पाया, सबके सब सीधे हो गए। समझ में आया? तो क्या हो गई चुंबकीय प्रवृत्ति? अति धनात्मक। क्या हो गई? तो कैसा होगा? लौह चुंबकीय। कैसा होगा? चलो समझ में आ गया। अगला सवाल लिखो। अगला सवाल लिखो। एक अनुचुंबकीय पदार्थ, एक अनुचुंबकीय पदार्थ ज़्यादा चुंबकत्व प्रदर्शित करता है। एक अनुचुंबकीय पदार्थ ज़्यादा चुंबकत्व प्रदर्शित करता है। यदि उसे समान तीव्रता के क्षेत्र में ठंडा किया जाए। देखो भाई साहब, अब जो अपन ने एक्सपेरिमेंट किया, आपने देखा अनुचुंबकीय पदार्थ यहाँ रखते थे, बोलो हाँ।
बोलो। और इधर चुंबकीय क्षेत्र लगाते थे इस दिशा में, बोलो हाँ। तो चुंबक के इधर लाते ही ये चुंबक लगा हुआ है, थोड़ा सा हल्का सा हिलता था, याद है? हल्का सा क्या हो जाता था? हिल जाता था। एक्सपेरिमेंट में देखा ना हम लोगों ने, प्रयोग में अपन ने किया है, थोड़ा सा हिल जाता था। अब क्या कह रहा है बेटा, अगर इसको गर्म करोगे तो गर्म करने वाला एक्सपेरिमेंट आपने देख लिया था, चिपका था, पट्ट से तार टूट गया था, हाँ या ना? तार टूट गया था ना? मतलब अगर अनुचुंबकीय पदार्थ को अपन ने गर्म किया था तो किसमें बदल गया था? प्रतिचुंबकीय में। अब कह रहा ठंडा करो, क्या करो यार? गर्म करने से क्या परेशानी हुई थी? गर्म करने से ये परेशानी हुई थी, जो इसके अंदर के आणविक चुंबक थे, नॉर्थ और साउथ के पेयर बन रहे थे, ये क्या करने लग गए थे? हिलने लग गए थे। क्या करने लग गए थे? हिलने लग गए थे, हाँ या ना? मतलब ये जो ऊष्मीय ऊर्जा थी वो इनके आणविक चुंबक को क्या कर रही थी? हिला रही थी, हाँ या ना? अगर इनको ठंडा करोगे तो गर्मी लगेगी, ठंडी लगेगी? ठंडी में कूदेंगे कि जम जाएँगे? जम जाएँगे, मतलब एक ही जगह पे अलाइन हो जाएँगे। बोलो हाँ। मतलब ठंडा करने पर इनके जो ऊष्मीय दोलन हैं, जो ऊष्मीय प्रक्षोभ मिल रहे हैं, वो बढ़ने लगेंगे कि कम होने लगेंगे? कम होने लगेंगे। इससे चुंबकत्व तो क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। लिखो भैया, आंसर लिखो। जब किसी अनुचुंबकीय पदार्थ को बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है, तो इसके प्रत्येक परमाणुवीय चुंबक पर, परमाणुवीय चुंबक पर
सर जब किसी चुंबकीय पदार्थ
अनुचुंबकीय पदार्थ को, जब किसी अनुचुंबकीय पदार्थ को एक बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो इसके प्रत्येक परमाणुवीय चुंबक पर एक बलयुग्म कार्य करता है, बलयुग्म कार्य करता है, जो इसे जो इसे क्षेत्र के समांतर लाने का प्रयास करता है, जो इसे क्षेत्र की दिशा के समांतर लाने का प्रयास करता है। तापमान बढ़ाने पर, तापमान बढ़ाने पर ऊष्मीय कंपन इसका विरोध करते हैं। तापमान बढ़ाने पर ऊष्मीय कंपन इसका विरोध करते हैं, करते हैं ना? तापमान बढ़ाने पर ऊष्मीय कंपन इसका विरोध करते हैं, परंतु यदि तापमान कम किया जाए, परंतु यदि तापमान कम किया जाए तो ऊष्मीय कंपन कम होने लगते हैं। वही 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 रख दो। तो ऊष्मीय कंपन कम होने लगते हैं।
जिससे जिससे यह कुछ ज़्यादा चुंबकत्व प्रदर्शित करता है। ऊष्मीय कंपन कम होने लगते हैं। बेटा लिखा है उसमें पेज नंबर 117 का खा, है ना, कोई दिक्कत नहीं, सब लिखा हुआ है। ऊष्मीय कंपन कम होने लगते हैं जिससे यह क्या चुंबकत्व ज़्यादा प्रदर्शित करने लगता है। ठीक है, आ गया समझ में। अगला सवाल ढूंढो। हाँ भाई क्वेश्चन देखो, क्या क्वेश्चन है? विद्युत चुंबक एवं स्थायी चुंबक बनाने के लिए क्या गुण होने चाहिए? हाँ भाई, एक है विद्युत चुंबक और एक स्थायी चुंबक। तो भैया सबसे पहले देखो विद्युत चुंबक की बात करें। हाँ, विद्युत चुंबक क्या होता है, स्थायी की अस्थायी? अस्थायी, हाँ या ना, अस्थायी, ठीक है ना। तो अस्थायी, तो पहला है चुंबकशीलता। पहली चीज क्या है? चुंबकशीलता। कल मैंने बताया था चुंबकशीलता। तो बताओ चुंबकशीलता कैसी होनी चाहिए, कम या ज्यादा?
सर कम
म्यू आर कम या ज्यादा?
कम अस्थाई
ज्यादा। कम क्यों होगा भाई, अस्थायी की बात कर रहे हैं, है ना, कम या ज्यादा? भैया एक चीज बताओ, क्या चाहोगे तुम? तो तुम तो आई कम कर दोगे तो यार चुंबक बनना ही नहीं चाहेगा यार। क्या चाहेगा? सारी लाइंस ऑफ फोर्सेस अंदर से जाएँ कि ना जाएँ, तभी तो चुंबक बनेगा ना।
सर यस सर
तो म्यू आर क्या होना चाहिए, उच्च या कम?
उच्च।
उच्च। लिखो चुंबकशीलता उच्च होनी चाहिए स्थायी के, अस्थायी के लिए। अरे दोनों में चुंबकशीलता ज्यादा होगी यार, चुंबक बना रहे तो चुंबकशीलता कम क्यों कर रहे हो? दोनों में चुंबकशीलता ज्यादा होगी। हाँ, दूसरा ये चुंबकशीलता, चुंबकशीलता, ठीक है। दूसरा धारणशीलता, दूसरा क्या, कम या ज्यादा?
कम
कम। कम या ज्यादा? लाइट बंद करते ही बत्ती बुझ जानी चाहिए।
बंद
लाइट बंद करते, स्विच ऑफ करते ही बत्ती क्या हो जानी चाहिए? बंद हो जानी चाहिए। मैंने चुंबक का स्विच ऑफ किया, अब चुंबक, विद्युत चुंबक कहाँ लगता है? घंटी पे। कहाँ पे? घंटी पे, इलेक्ट्रिक बेल, ट्र, पुरानी वाली जो स्कूल में लगी रहती है, हाँ है ना? हाँ, अगर मैं उसका स्विच दबा के फिर एक बार बंद कर दूँ तब भी वो पाँच मिनट तक बजे जा रही, खर्र। बोलो हाँ, लठ लेके आ जाएगा सामने वाला, क्यों बजा रहा कान के नीचे? बोलो हाँ है ना, क्योंकि अपन ने तो बंद कर दिया है मगर फिर भी वो बजे जा रही है। क्यों? क्योंकि उसने चुंबक धारण कर रखा है। चुंबक धारण। और अपन किसकी बात कर रहे हैं, स्थायी की या स्थायी की?
अस्थाई
अरे रुक जा भाई, उसको क्या बोलेंगे, रुक जा भाई, बंद तो कर दिया स्विच। तो चुंबकशीलता क्या होनी चाहिए, कम या ज्यादा?
कम
हाँ ठीक है, चुंबकशीलता कम। चलो निग्राहिता, निग्राहिता। अब जो चुंबकत्व तो बच गया है बंद करने के बाद भी स्विच, निग्राहिता, उसको कुचलने के लिए ज्यादा ताकत लगनी चाहिए कि कम?
कम लगनी चाहिए।
कम। नहीं, ज़्यादा ताकत लगेगी तो काय का स्थायी? हाँ या ना? फिर से बताता हूँ, कल याद करो, कुछ चुंबकत्व बचा रह जाता था, याद करो।
यस सर
कनेक्शन करने के बाद भी कुछ चुंबकत्व क्या, कनेक्शन हटा देते थे तो उसके बाद भी कुछ चुंबकत्व बचा रह जाता था, हाँ या ना? तो अपन को क्या चाहिए, ये चुंबकत्व खराब करने के लिए अपन को उल्टी तरफ़ से फ़ील्ड लगाना पड़ता था, बोलो हाँ। तो अपन को क्या ज़रूरत है, अपन ये फ़ील्ड बहुत ज़्यादा वाला लगाएँ या कम वाला? कम वाला, क्योंकि ज़्यादा लगाओगे तो दिक्कत अपना मेहनत लगेगी ना। अपन को चाहिए कि इसको आराम से अपन खत्म कर लें, बोलो हाँ। आराम से खत्म कर लें, मतलब ऐसे हाथ लगाएँ और मिट गया, बोलो हाँ। ऐसा आराम चाहिए कि नहीं चाहिए? तो बताओ यहाँ पर आपको कम फोर्स लगाना पड़ना चाहिए कि ज़्यादा लगाना चाहिए? कम। तो निग्राहिता क्या होनी चाहिए?
सर अगर निग्राहिता ज़्यादा लगा देंगे
ज़्यादा लगा दोगे भैया, ज़रूरत कम की होनी चाहिए, ज़्यादा लगा दोगे तो मिट जाएगा और फिर प्रॉब्लम क्या है, उल्टे तरफ़ में बन जाएगा।
फिर बन जाएगा।
अब क्या बल उल्टे तरफ़ बन जाएगा। अब मैटर फिर पहुँच गया धारणशीलता के पास।
यस सर धारणशील
अब किसके पास पहुँच गया? हाँ, अगर धारणशीलता कम है तो कोई दिक्कत नहीं है, उल्टा लगाए तो भी नहीं हुआ, मगर धारणशीलता अगर ज़्यादा है तो तुमने उसको मिटाने के लिए उल्टे तरफ़ से फोर्स लगाया, बोलो हाँ। अब वो फिर से उसने उसको लपक लिया पीछे की तरफ, अब फिर सीधी निग्राहिता लगा उल्टे तरफ़ से।
यस सर
समझ में आया ना? तो कुल मिला के धारणशीलता भी क्या और निग्राहिता भी क्या, समझ में आया? ठीक है, हाँ। अगला <clears throat> भैया शैथिल्य हानि, शैथिल्य हानि, शैथिल्य हानि, ठीक है ना। शैथिल एक वर्ड होता है शिथिल, क्या होता है?
शिथिल
शिथिलता आ गई है ना, शिथिलता आ गई, शिथिल हो गया शरीर, है ना। जब इंसान मर जाता है, डेथ हो जाती है, तो उसका शरीर क्या हो जाता है? शिथिल हो जाता है। उसका कुछ काम वाम नहीं करते, सारे बॉडी ऑर्गन्स क्या शिथिल हो जाते हैं। जीते जी भी अंग शिथिल हो जाते हैं। कब? कभी आपने बोरा उठाया खुद बहुत बहुत भारी वाला? नहीं उठाया? वैसे उठाना नहीं चाहिए, है ना, <laughs> पेट वेट खसक जाता है। अगर आपने कोई बहुत हैवी काम किया हो, जो मतलब जिस दिन आपको लगा हो अरे यार क्या हो गया हमारे साथ, इतना हैवी काम। अभी आप भाई साहब इनका घर शिफ्ट हुआ है तो इनको समझ में आया होगा। तो घर शिफ्ट करने के दो दिन बाद अपनी हालत देखो आप, समझ गए ना, ऐसा लगता है जैसे किसी ने रजाई में बाँध के सोटा हो, है ना, बिल्कुल दस लोग चढ़ गए ऊपर और अच्छा धर के अच्छा पीट दिया हो, ऐसा लगता है। बॉडी का कोई आर्गन काम <laughs> नहीं करता, समझ गए ना। ये पैर वैर एकदम शिथिल हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? शिथिल हो जाते हैं, क्योंकि दस बार ऊपर चढ़ो नीचे उतरो, खासकर जिनको सेकेंड फ्लोर में चेंज करना होता घर, उनकी हालत खराब हो जाती है, ठीक है ना। पूरा हैवी सामान लेकर के जाना पड़ता है। तो होता क्या है उसमें भाई साहब, ये मटेरियल है, बोलो हाँ, ये मटेरियल है हाँ या ना? आपने यहाँ पे लगाई कॉइल, क्या लगाई? कॉइल लगाते एक पोल क्या बन गया, नॉर्थ और चुंबकीय जाएगा, यहाँ पर चुंबकन होगा इसका, बोलो हाँ। किस दिशा में होगा, नॉर्थ से लेके साउथ। अब यहाँ पे लगा रही अपने ऑल्टरनेटिंग करंट, कौन सी करंट? ऑल्टरनेटिंग करंट में पहले चक्र में ये प्लस था, ये क्या था? माइनस। जब पलटी मारी, धारा का चक्रण बदला, धारा निगेटिव हो गई, तो ये क्या हो गया और ये क्या हो गया? पहले ये बन रहा था उत्तर और ये क्या बन रहा था, जैसे धारा पलट गई तो ये क्या बन गया और ये क्या बन गया। तो पहले फ्लक्स ऐसे जा रहा था क्लॉकवाइज, अब कैसा सेट होगा, मतलब उल्टी दिशा में चुंबकन होगा, हाँ या ना? उल्टी दिशा के चुंबकन को बोलते हैं विचुंबकन, क्या बोलते हैं? तो पहले हुआ चुंबकन, फिर क्या हुआ? चुंबकन, विचुंबकन, विचुंबकन, चुंबकन, चलता रहेगा भाई साहब। पहले चुंबकन और फिर क्या? विचुंबकन, चुंबकन, विचुंबकन, मतलब एक बार नॉर्थ साउथ एक दिशा में, एक बार नॉर्थ साउथ दूसरी दिशा में, हाँ या ना? तो ऐसे क्या होगा, मॉलिक्यूलर मैग्नेट एक बार परेड सीधे मुड़, हाँ या ना? फिर बोले उल्टा मुड़, फिर सीधे मुड़, फिर उल्टा मुड़। अरे भाई साहब क्या कर रहे हो यार, समझ में आ गया? यही होगा कि नहीं होगा? मतलब फ्लक्स एक बार इस तरफ देखेंगे और एक बार किस तरफ देखेंगे, इस तरफ, बोलो हाँ या ना? अब एक हजार की लाइन में अगर बोलोगे परेड सीधे चल और फिर बोलेगा पीछे चल, मुड़ तो ठीक है, परेड आगे चल और फिर क्या बोलेगा पीछे चल, तो एकदम से जब वो आगे, आगे पीछे वाले आगे आ रहे होंगे और जब आदेश मिलेगा इनको आगे वालों को पीछे चल, तो वो धड़धड़ा के इनसे लपट जाएंगे, नहीं लपट जाएंगे? मतलब ये आगे इधर वाले इधर वाले थोड़े से क्या क्रश हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे? क्रश हो जाएंगे, समझ गए? क्रैश हो गए, क्रश नहीं भाई साहब, क्रैश हो गए, है ना? क्रश भी हो जाए तो बुरा नहीं है, क्रश होंगे तभी तो क्रैश होंगे, तो ये वो क्रैश हो गए, हाँ या ना? तो चुंबकीय अणु आपस में टकराते हैं, टकराते कि नहीं टकराते? तो इसमें ऊर्जा की हानि होगी कि नहीं होगी?
Yes sir.
बोले ऊर्जा किस रूप में जाएगी, बर्बाद होगी? ऊष्मा के रूप में। किसके रूप में? बोलो गर्मी होगी कि नहीं होगी? टकराने पे क्या होती है? गर्मी। तो यहाँ पे भी गर्मी होगी कि नहीं होगी? हाँ, ऊर्जा के रूप में ह्रास होगा। ऊर्जा के रूप में क्या होगा? ह्रास होगा। आप गाना गाएंगे चुंबकीय अणु हाय गर्मी, ठीक है ना? चलो आ गया समझ में? आ गया समझ में? चलो ठीक है,
Sir वो तो जैसे अगर नॉर्थ से साउथ जाएंगे साउथ से सर तो वो तो सर रेख वो रहेंगी ना।
हाँ बोलो क्या?
मतलब काल्पनिक रेखाएं है ना सर वो तो।
हाँ तो चुंबकीय अणु है उसके अंदर की नहीं है?
सर हवा में कैसे अणु होंगे?
अरे कैसी बात करते हो, हवा की बात हो रही है, किस किसने कह दिया हवा? ये क्या था? कोर। क्या था ये? कोर, परिनालिका का कोर। इधर देखो रे, ये क्या है?
सर नालिका में वो लगता है।
परिनालिका का। और विद्युत चुंबक कैसे बनता बेटा?
नहीं तो सर
नहीं, विद्युत चुंबक में नॉर्थ और साउथ। अरे ऐसा कैसे हो सकता है बेटा? विद्युत चुंबक में नॉर्थ और साउथ, ये परिनालिका है अपने पास में बेटा। जब तुम इसको चुंबकित करोगे तो एक कोना नॉर्थ बनेगा, एक कोना क्या बनेगा? साउथ बनेगा। बोलो हाँ या ना? अब इसी में तुम खेल लो। यहाँ क्या लगा दिया? प्रत्यावर्ती धारा। कौन सी धारा? इसकी इंग्लिश में बोलते हैं एसी। क्या बोलते हैं? एसी, मतलब आधा चक्र धन और आधा चक्र ऋण। तो पहले ये प्लस और ये, फिर बाद में ये माइनस, तो ये पोलरिटी चेंज होगी कि नहीं होगी? अपने पिछले चैप्टर में पढ़ा, धारा की दिशा बदल दी जाए तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा भी क्या हो जाती है? नॉर्थ साउथ का साउथ नॉर्थ हो जाता है। बोलो हाँ। लूप बना करके देखा था, अगर धारा ऐसी चलेगी तो क्या है भैया? एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज क्या है ये? क्लॉकवाइज है कि नहीं है?
Yes sir yes sir
है क्लॉकवाइज पक्का देख लो एक बार। हाँ तो ये देखो, समझ में आया? क्षेत्र कहाँ? अंदर की तरफ। क्षेत्र कहाँ? अंदर की तरफ। कौन सा पोल बनेगा? साउथ। क्या बनेगा? सामने वाला साउथ और पीछे वाला नॉर्थ। याद आया? और धारा की दिशा पलट देते रहे हैं तो ये क्या बनता था? आया समझ में? तो भैया यहाँ तो यही तो हो रहा, धारा की दिशा पलट दोगे तो चुंबकीय क्षेत्र का पैटर्न बदल जाएगा कि नहीं बदलेगा? और चुंबकीय क्षेत्र बनाने के लिए मॉलिक्यूलर मैग्नेट एक तरफ अरेंज होते कि नहीं होते? और जब मॉलिक्यूलर मैग्नेट आणविक चुंबक, आणविक क्या कह लो, परमाणविक चुंबक कह लो, कोई दिक्कत नहीं मुझे। तो इधर से इधर गए और जैसे तुमने बोला पीछे मोड़, खट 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 चेंज हो गया, हाँ या ना? तो आपस में थोड़े से क्या हो जाएँगे? लड़ जाएँगे। क्या हो जाएँगे? लड़ जाएँगे। उसकी वजह से हानि होगी। क्या होगी? ऊर्जा का हानि होगी। उस हानि को बोलते हैं शैथिल्य हानि। क्या बोलते हैं? और ये हानि ऊष्मा के रूप में निकला करती है। बोलो हाँ। हाँ। अब इस हानि को समझाने के लिए हर चुंबकीय पदार्थ के लिए एक वक्र बनता है। क्या बनता है? हाँ, एक कर्व बनता है, उसे बोलते हैं हम शैथिल्य कर्व। क्या बोलते हैं? हाँ, शैथिल्य वक्र। इंग्लिश में बोलते हैं हिस्ट्रेसिस कर्व। इंग्लिश में क्या बोलते हैं? हिस्ट्रेसिस कर्व, हिस्ट्रेसिस कर्व। समझ में आया? अब ध्यान से देखना, ये कुछ इस तरीके से बनता, पत्ती जैसा। किसके जैसा? पत्ती जैसा, ठीक ना? तो तुम बस ऐसा बना लो, ये कुछ इस तरीके का बनता है, ये पत्ती टाइप का। अब इतना बस याद रखो कि ये कर्व जितना चौड़ा होगा, जितना क्या होगा? चौड़ा होगा, ऊर्जा का क्षय, ऊर्जा का हनन, ऊर्जा का लॉस उतना ज्यादा होगा। और ये कर्व जितना पतला होगा, ऊर्जा का लॉस उतना कम होगा। तो भैया एक बार सवाल आया, क्या सवाल आया? दो कर्व थे, एक बना था ये और एक बना था ये। पूछा कि दोनों में ज्यादा ऊर्जा गर्म हानि कहां पे होगी, मतलब ज्यादा में कौन गर्मी फेंकेगा, ये वाला कि ये वाला? सेकंड वाला गर्मी ज्यादा फेंकेगा। समझ में आया? इसका हिस्ट्रेसिस लॉस क्या है? ज्यादा है। इसका हिस्ट्रेसिस लॉस क्या है? तो मुझे ये बताओ कि इस दोनों में से अस्थाई चुंबक के लिए कौन सा वाला कर्व यूज़ करोगे, पहला वाला या दूसरा वाला? अस्थाई, पहला वाला।
पहला वाला।
अस्थाई के लिए, स्थाई के लिए दूसरा वाला।
दूसरा वाला।
अब बोले दूसरा वाला क्यों? उसमें बोलेगा हम सेट हो गए एक बार तो सेट हो गए, तुम बोलोगे आदेश दे करके पीछे मुड़, तो उसके मॉलिक्यूलर बोलेंगे काय को पीछे मुड़, हो गए एक बार सेट। समझ गए ना? मतलब उसकी निग्राहिता बहुत ज़्यादा लगेगी। क्या लगेगी निग्राहिता? फिर डंडा लेकर के सारे मॉलिक्यूलर मैग्नेट को नहीं मुड़ेगा पीछे, हट पीछे हो जा। निग्राहिता क्या लगेगी? बहुत ज़्यादा, उन सबको कुचलना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? बहुत। समझ में आया? तो भैया स्थायी चुंबक की धारणशीलता बहुत, बोलो रे, स्थायी चुंबक की धारणशीलता। अभी अस्थायी पढ़ाया, अभी क्या पढ़ाया?
अस्थाई
अस्थायी। अस्थायी की धारणशीलता बहुत कम, सही बोल रहा हूं अभी।
कम होती है।
धारणशीलता क्या होती है?
कम होती है।
कम। निग्राहिता भी क्या होती है?
कम होती है।
कम होती है, हाँ या ना? शैथिल्यलास क्या होना चाहिए?
कम होना चाहिए।
कम होनी चाहिए, हाँ या ना? अब स्थायी की बात करो, स्थायी की बात करो, बोलो स्थायी की बात में सबसे पहला, हाँ, चुंबकशीलता अधिक, चुंबकशीलता बहुत ज्यादा, धारणशीलता अधिक, निग्राहिता अधिक।
अधिक। अधिक। अधिक।
आ गया समझ में ना? चलो तो भैया चौथा पॉइंट लिखो, कम धारणशीलता। तीसरा पॉइंट देखो, अभी किसकी बात चल रही? अस्थायी की। अभी अस्थायी है। हाँ, क्या क्या पॉइंट बताया? नंबर वन, अस्थायी के लिए चुंबकशीलता बोलो।
अस्थाई के लिए कम।
अरे यार कैसी बात करते हो, चुंबकशीलता ही कम कर दोगे, उच्च चुंबकशीलता। अरे चुंबकशीलता ही कम कर दोगे तो चुंबक ही नहीं बनेगा यार, है ना? धारणशीलता यार म्यू आर, चुंबकशीलता क्या म्यू आर, बार बार कंफ्यूज हो जाते तुम लोग म्यू आर में। हाँ, अब दूसरा पॉइंट, हाँ ये हो गया धारणशीलता।
कम।
हाँ धारणशीलता क्या कम, बत्ती गोल होने के बाद भी लाइट जलना बंद हो जाना नहीं चाहिए, बत्ती गोल होने के बाद लाइट जलना नहीं चाहिए।
बंद हो जाए नहीं चाहिए।
भाई बल्ब बुझा दिया तो लाइट क्यों जले, हाँ या ना? हाँ, धारणशीलता कम। चलो आगे, निग्राहिता, हाँ निग्राहिता कम, बच्चा ढीठ नहीं होना चाहिए, समझ गए ना?
कम।
तुरंत बोले आ जा तो आ जाओ। हाँ अगला, शैथिल्य हानि कम या ज्यादा?
कम।
कम। शैथिल्य हानि भी क्या? कम शैथिल्य हानि। बस यार ये पॉइंट नोट कर लो यार, अब भूल मत जाना। शैथिलता समझ में आ गई, कौन होगा शिथिल, कौन होगा? बार बार आगे पीछे करो किसी को। शैथिलता कम, न्यूनतम, ठीक है। चलो अब लिखो स्थायी चुंबक, स्थायी, हाँ भाई, स्थायी चुंबक, बोलो। स्थायी चुंबक के लिए चुंबकशीलता अधिक। भैया फ्लक्स लपालप जाएगा तभी तो मज़ा आएगा, बोलो हाँ। जब फ्लक्स लपालप अंदर जाएगा तरीके से तभी तो उसके अंदर चुंबकीय डोमेन बनेंगे, हाँ या ना? तभी तो चुंबकीय आघूर्ण पैदा होगा, हाँ या ना? चलो भाई पहला हो गया। तो चुंबकशीलता अधिक होनी चाहिए, बोलो चुंबक धारणशीलता अधिक। भैया अस्थाई की बात नहीं हो रही, किसकी बात हो रही? स्थायी की। हाँ इस अधिक। तो बोलो धारणशीलता कैसी होनी चाहिए? अधिक। धारणशीलता कैसी होनी चाहिए? अधिक। स्थायी बात चल रही है, लाइट गोल भी हो गया तो चुंबकन बरकरार रहना चाहिए कि नहीं रहना चाहिए? हाँ, क्योंकि स्थायी है यार, हाँ या ना? निग्राहिता, बोलो कोई आसान से मिटा के चला जाए या ना मिटा पाए? ना मिटा पाए, बहुत जबरदस्त वाला फोर्स लगाना पड़े तो निग्राहिता क्या होनी चाहिए? अधिक होना चाहिए। हाँ, तो निग्राहिता अधिक। और लिखो, अन्य चुंबकीय क्षेत्रों की उपस्थिति में इसका चुंबकत्व नष्ट ना हो। और निग्राहिता ज्यादा होगी तो कुछ नहीं कर पाएँगे उसका। अन्य चुंबकीय क्षेत्रों की उपस्थिति में इसका चुंबकत्व ना हो, नष्ट ना हो, ठीक है ना? हाँ, तो भैया इसके बनाने के लिए किसका उपयोग करते हैं? स्टील का। किसका उपयोग करते हैं? नोट कर लो, स्टील का और अन्य मिश्र धातुओं का उपयोग किया जाता है। स्टील का या अन्य मिश्र धातुओं का उपयोग किया जाता है स्थायी चुंबक बनाने के लिए, बोलो हाँ। हाँ, और अस्थायी बनाने के लिए किसका उपयोग होता है? नर्म लोहा। किसका यूज होता है? नोट कर लीजिए। डन, डन हो गया। चलो अगला सवाल बताओ, रफ कर दूं, क्लियर हो गया ना? चलो अगला सवाल बताओ क्या है, क्या नहीं बना? चुंबक चुंबक, हर तरफ चुंबक, क्या हो गया? क्वेश्चन नंबर टेन।
सर निरपेक्ष चुंबकशीलता और सापेक्ष चुंबक।
आ बहुत बढ़िया, निरपेक्ष चुंबकशीलता और सापेक्षिक चुंबकशीलता में अंतर। देखो भैया, निरपेक्ष चुंबकशीलता, जब मैंने विद्युतशीलता पढ़ाई थी, निरपेक्ष विद्युतशीलता, किसी माध्यम की निरपेक्ष विद्युतशीलता बराबर हवा का कुछ गुना होता है, बोलो हाँ या ना? निरपेक्ष मतलब किसी से प्रभावित ना हो, जो किसी के रिस्पेक्ट में ना हो। निरपेक्ष मतलब जो है हमारा है, जो है हमारा है, समझ में आया? तो ये थी निरपेक्ष विद्युतशीलता एप्सिलॉन मीडियम का, माध्यम की निरपेक्ष विद्युतशीलता।
समझ में आया? अब इसी की अगर सापेक्ष की बात करते तो ये तो अगर किसी का सापेक्ष निकालना हुआ करे तो किसके रिस्पेक्ट में निकालते थे? हवा के रिस्पेक्ट में। तो सापेक्ष विद्युतशीलता एप्सिलॉन आर बराबर माध्यम की विद्युतशीलता बटे किसका? हवा की विद्युतशीलता। याद आया? अब बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पर किसी माध्यम की निरपेक्ष विद्युतशीलता जो होगी वो हवा की विद्युतशीलता का कुछ गुना होगा कि नहीं होगी बताओ? तो बस आ गया यही। तो ये है माध्यम की निरपेक्ष विद्युतशीलता। तो आपसे बोलोगे भैया कोई सापेक्षिक चुंबकशीलता यार, कोई बोले सापेक्षिक चुंबकशीलता का फॉर्मूला बताओ, क्योंकि म्यू मतलब चुंबकशीलता, तो बराबर माध्यम की चुंबकशीलता बटे किसकी? हवा की चुंबकशीलता। हाँ है ना? बोलो क्लियर हुआ ना? तो ये बताएगा सापेक्षिक चुंबकशीलता। समझ में आया? और ये क्या है? निरपेक्ष। निरपेक्ष मतलब खुद का, और सापेक्षिक मतलब किसी के सापेक्ष में, रिस्पेक्ट में। तो किसके रिस्पेक्ट में लेते हैं अपन? हवा के रिस्पेक्ट में। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? नोट कर लो। और बताओ जल्दी बोलो, पढ़ के नहीं आए हो घर से? पढ़ के नहीं आए इसलिए चुपचाप बैठे हो। चलो फटाफट करो। क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्वेश्चन नंबर सत्रह, सत्रह अठारह उन्नीस क्वेश्चन तीनों एक जैसे हैं, एक को समझ लो, तीनों को समझने की कोशिश करना। फिर चुंबकत्व के परमाणुवीय मॉडल के आधार पर अनुचुंबकत्व की व्याख्या करो। क्या पढ़ रहे हैं अपन? अनुचुंबकत्व। बोलो हाँ, मतलब क्षेत्र की दिशा में हल्के से क्या हो जाते हैं? आकर्षित। क्या हो जाते हैं? हल्के से आकर्षित, हल्के से। बोलो हाँ। अब बताओ अनुचुंबकत्व में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनकी संख्या सम या विषम? इसमें आपने बताया कि इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होती है? विषम होती है। चक्रण करने वाले इलेक्ट्रॉन की कुल संख्या क्या होती है? विषम। आइए पढ़ते हैं। देखिए अनुचुंबकीय पदार्थ ऐसे होते हैं जिसमें परमाणुओं की संख्या, परमाणु जिस जिनके परमाणुओं में इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होती है? विषम। विषम परमाणु होंगे तो अनुचुंबकत्व डेवलप होगा, याद रखना। विषम होंगे तो क्या होगा? अनुचुंबकत्व डेवलप होगा। इन इन पदार्थों के प्रत्येक परमाणु में ऐसे इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होती है जिनका चक्रण एक ही दिशा में होता है। हाँ भाई, जब विषम परमाणु हैं तो हर परमाणु में विषम है, तो भैया देखो विषम जैसे पांच है, बोलो हाँ पांच है, पांच में ऐसे चलता है चक्रण, एक दो तीन चार और ये क्या पांच, बोलो यस और नो। तो क्लॉकवाइज मोशन करने वाले कितने हो गए? एक दो, और एंटी क्लॉकवाइज कितने हो गए?
तीन दो
तो मतलब ज्यादा कौन से वाले हुए?
क्लॉकवाइज
क्लॉकवाइज वाले। मतलब ऐसे परमाणु ज्यादा होते हैं जो एक ही तरफ चक्रण करते हैं, और ऐसे परमाणु कम होते हैं
जो विपरीत
ऐसे इलेक्ट्रॉन कम होते हैं जो विपरीत दिशा में चक्रण करते हैं। परमाणु नहीं, इलेक्ट्रॉन। समझ में आया कि नहीं आया? ये क्या है? इलेक्ट्रॉन। अरे यार, पाँच इलेक्ट्रॉन तुमने अभी बोले कि सर विषम है। तो विषम बनाओगे तो यार एक तीन होगा तो दूसरा क्या होगा? दो होगा। एक का फ़र्क नहीं होगा क्या? बस तो यही है। तो वही लाइन लिखी हुई है कि इन पदार्थों के प्रत्येक परमाणु में ऐसे इलेक्ट्रॉनों अधिकता में होते हैं जिनका चक्रण एक ही दिशा में होता है। अतः प्रत्येक परमाणु एक नेट चुंबकीय आघूर्ण होता है। इसलिए प्रत्येक परमाणु का क्या होगा? एक नेट चुंबकीय आघूर्ण। समझ में आया? अगर चार होते तो दो मेरा सीधा इससे ये कैंसिल हो जाता, बोलो हाँ। और इससे ये भी क्या हो जाता? कैंसिल। मगर पाँच है मतलब चुंबकीय आघूर्ण ज़िंदा रहेगा कि नहीं रहेगा? रहेगा कि नहीं रहेगा? हाँ तो एक ही दिशा में चुंबकीय आघूर्ण रहेगा, एक ही दिशा प्रत्येक परमाणु का एक नेट चुंबकीय आघूर्ण होगा। फलस्वरूप प्रत्येक परमाणु एक लघु चुंबक की तरह व्यवहार करेगा। बोलो करेगा कि नहीं करेगा? क्योंकि जहाँ चुंबकीय आघूर्ण है वहाँ क्या है? चुंबक है। क्या है वहाँ? चुंबक है, जिसे परमाणुवीय चुंबक कहते हैं। मतलब हर परमाणु अपने आप में क्या है? एक। हर परमाणु अपने आप में क्या है? चुंबक मतलब नॉर्थ साउथ है। मतलब हर परमाणु अपने आप में क्या है? नॉर्थ साउथ। हर परमाणु अपने आप में क्या है? नॉर्थ साउथ ही तो चुंबक होता है यार। चलो आगे। फलस्वरूप बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में, सॉरी, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में ये परमाणुवीय चुंबक अनियमित रूप से अभिविन्यासित रहते हैं। हाँ भाई साहब, अभी आपने इस पदार्थ में जो अनुचुंबकीय है, बोलो हाँ, इसमें बताओ नॉर्थ साउथ ज़िंदा है कि नहीं है? अभी बता ज़िंदा है, बोलो हाँ। मगर जब तक ये ज़िंदा है तब तक ये रैंडम घूम घूम घूमे हुए रहते हैं। कैसे रैंडम घूमे हुए रहते हैं? चित्र में देखो, कोई इधर जा रहा है, बोलो हाँ। इसका उल्टा यहाँ बैठा हुआ है, बोलो हाँ। एक इधर जा रहा है, बोलो हाँ। और एक इधर जा रहा है, बोलो हाँ। मतलब टोटल दस परमाणु हैं, तो पाँच इधर वाले हैं और पाँच कैसे हैं? इधर वाले हैं। इसने इसको क्या कर दिया? इसने इसको क्या कर दिया? कैंसिल। मतलब पूरे खुद का चुंबकीय आघूर्ण छोटा सा है, मगर पूरे मटेरियल का चुंबकीय आघूर्ण क्या है? ज़ीरो। हाँ या ना? क्योंकि सेना बिखरी हुई है। सेना क्या है? कर्नल का आदेश नहीं आया है, सीधे हो जा। समझ में आया? कोई खाना खा रहा है, डिब्बा खोल के, कोई रेडियो सुन रहा है, कोई अखबार पढ़ रहा है, सब अपने अपने काम में लगे हुए हैं। और कुल चुंबकीय आघूर्ण मटेरियल का कितना है? ज़ीरो। क्योंकि बाह्य चुंबकीय क्षेत्र क्या है? अनुपस्थित है। क्या है? बाह्य चुंबकीय क्षेत्र क्या है? बोलो, समझ में आया? हाँ, तो फलस्वरूप परिणामी चुंबकीय क्षेत्र का आघूर्ण कितना होगा? ज़ीरो होगा। मतलब अनुचुंबकीय पदार्थ इस समय पे क्या चुंबकन की प्रवृत्ति शो करेंगे कि नहीं करेंगे? मतलब सामान्य परिस्थिति में चुंबकन की प्रवृत्ति शो नहीं करेंगे। क्लियर हुआ? बट जैसे ही कर्नल साहब का आदेश आया, कर्नल साहब मतलब बाह्य चुंबकीय पदार्थ, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र, बोलो हाँ। तो जैसे ही आदेश आया, बोले सीधे हो जा, परेड सीधे मुंह कर, तो ये नॉर्थ बना और ये क्या बना? अब आपको पता है कि अगर चुंबकीय आघूर्ण को एक चुंबकीय क्षेत्र में रखा दिया जाए तो फटाक से ये घूम करके क्षेत्र की दिशा में हो जाता है, हाँ या ना? तो सारे के सारे डाइपोल एक ही दिशा में अरेंज हो जाएँगे।
सारे के सारे डाइपोल एक ही दिशा में हो जाएँगे। तो ये सारे के सारे डाइपोल जो हैं आपके एक ही दिशा में अलाइन हो गए, हाँ या ना? तो पहले बोलो, पहले नेट चुंबकीय आघूर्ण मटेरियल का कितना था? अब नेट चुंबकीय आघूर्ण ज़ीरो है कि नॉन ज़ीरो है? मतलब नेट चुंबकीय आघूर्ण आ गया कि नहीं आया? तो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में प्रत्येक परमाणुवीय चुंबक पर एक बल युग्म कार्य करने लगता है, जो कि परमाणुवीय चुंबक को घुमा करके क्षेत्र के समांतर लाने का प्रयास करता है। फलस्वरूप परमाणुवीय चुंबकीय क्षेत्र के समांतर होने लगते हैं और अनुचुंबकीय पदार्थ चुंबकीय गुणों का प्रदर्शन करने लगता है। समझ में आ गया? ये डिब्बा डिब्बी बना लो भाई साहब, ये वाले बन जाएगा ना। तो इस तरीके से पहले इसमें रैंडम सेट थे ये लोग, तो चुंबकीय आघूर्ण नहीं था, मगर जब सेट हो गए तो चुंबकीय आघूर्ण आ जाएगा। बोलो क्लियर है? डन। चलो अगला बताऊं, प्रतिचुंबकीय। पढ़ो जल्दी से प्रतिचुंबकीय, क्या नहीं समझ में आ रहा है? ये अनुचुंबकीय का मैंने बिहेवियर बता दिया, अब आप पढ़ो प्रतिचुंबकीय का बिहेवियर, उसके बाद लौह चुंबकीय का बिहेवियर। पढ़ो पढ़ो पढ़ो, मैं पढ़ देता हूं। देखो चुंबकत्व क्वेश्चन क्या है, चुंबकत्व के परमाणुवीय मॉडल के आधार पर प्रतिचुंबकत्व की व्याख्या कीजिए। प्रतिचुंबक ऐसे पदार्थ होते हैं जिनमें परमाणुओं में इलेक्ट्रॉनों की संख्या सम होती है। प्रत्येक परमाणु में दो दो इलेक्ट्रॉन एक युग्म बनाते हैं। प्रतियुग्म के इलेक्ट्रॉनों की चक्कर की दिशा एक दूसरे के विपरीत होती है। अतः प्रत्येक इलेक्ट्रॉन एक दूसरे के चुंबकीय आघूर्ण को क्या कर देते हैं, निरस्त। ये मैंने पहले ही बताया ना, एक क्लॉकवाइज घूमेगा इलेक्ट्रॉन और एक एंटी क्लॉकवाइज, तो दोनों का चुंबकीय आघूर्ण उल्टा बनेगा और एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। हाँ, अरे कहाँ टकराना है यार, एक अलग घूम रहा है, एक अलग घूम रहा है बेटा। एक ऐसा घूम रहा है इलेक्ट्रॉन कुट, और एक इलेक्ट्रॉन ऐसा घूम रहा है कुट, अलग अलग है ना बेटा। हाँ, एक ही अक्ष, एक ही अक्ष में नहीं, अलग अलग अक्ष में है। अक्ष कैसे सेम हो जाएगी, बोलो हाँ।
सर कुछ की अक्ष सेम होगी ना।
सुनो सुनो सुनो
ऐसे कैसे टकराएँगे?
सुनो, ये अंदर ऑर्बिटल की बात चल रही है, किसकी बात हो रही है, ऑर्बिटल की। बोलो हाँ या ना। अब तुम सोच रहे हो ये अणु के चारों तरफ, हाँ या ना। अब सुनो, इलेक्ट्रॉन की दो गति होती है, एक होती है इसकी वृत्तीय गति, बोलो हाँ, और एक होती है भैया अक्षीय गति, चंदा मामा गोल गोल, पृथ्वी घूमती है जल्दी, हाँ या ना। तो भैया ये घूम तो रहा है ऐसे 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 घूम रहा है अक्ष में, बोलो हाँ, मगर साथ में, समझ गए, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो भैया आप इस गति पर जोर दीजिए, आप ये वाली गति पकड़ रहे हैं, बोलो हाँ, पकड़ रहे हो ना, ये वाली गति सोच रहे हो ना।
यस सर
और मैं किसकी गति बात कर रहा हूँ, ये वृत्तीय गति है, कौन सी गति है, और ये कौन सी गति है, घूर्णी गति, अक्षीय गति, हाँ या ना। तो जो चुंबकीय प्रभाव क्रिय डेवलप हो रहा है वो किस गति के कारण हो रहा है, अक्षीय गति के कारण। किस गति के कारण, बोलो, आया समझ में कि नहीं आया यार, क्या
अच्छी। सर इसमें एक क्वेश्चन है कि घूमते तो कभी टकराएँगे नहीं एक दूसरे
आ भाई, कैसे टकराएँगे यार?
सर एक क्लॉकवाइज घूमेगा सर सर्कल तो एक ही है।
बिल्कुल नहीं टकराएँगे भाई साहब। अरे तो टकराएँगे बिल्कुल नहीं। क्यों? कारण क्या है उसका? आप भूल रहे हो कारण क्लास एलेवेंथ में।
क्या सर?
ये भैया, अरे सुनो तो काय का प्रतिकर्षण? नाभिक बांधे हुए ना?
Yes sir
बोलो हाँ या ना? नाभिक बांधे हुए मैंने एलेवेंथ क्लास में आपको पढ़ाया था कक्षीय वेग। बोलो हाँ। वी बराबर अंडर रूट जी आर पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था?
yes sir
V बराबर अंडर रूट जी आर. तो वी बराबर, त्रिज्या समान है कि नहीं है?
yes sir
त्रिज्या समान है कि नहीं है? तो त्रिज्या समान होगी तो जितनी दूरी पर चाहे कितने भी इलेक्ट्रॉन हो, सबका कक्षीय वेग क्या होगा? समान। होगा कि नहीं होगा? और जब समान वेग से सारे के सारे भाग रहे हैं तो टकराएँगे क्या?
no sir
जितने में वो आगे बढ़ेगा उतने में वो आगे बढ़ जाएगा। कहाँ टकराएँगे? समझ में आया?
sir कुछ ऐसा करके नहीं टकरवा सकते
भाई अगर ऐसा हो जाता, आप कह रहे हो अगर टकरा जाता, तो हमारे डाल्टन चाचा ने बहुत प्रयास किए, है ना? बताया और रदरफोर्ड साहब को गलत बताया उन्होंने कि भाई साहब ऐसा होगा तो एक दिन परमाणु सारे टकरा जाएँगे आपस में, अणु इलेक्ट्रॉन फिलेक्ट्रॉन, और नाभिक के अंदर समा जाएँगे और आपका ये मॉडल भंग हो जाएगा। बोलो हाँ, बताया था। तभी तो नील्स बोर की परिकल्पना सार्थक हुई थी भैया मेरे। जो फाइनल मॉडल चल रहा है वो किसका चल रहा है? नील्स बोर का। चलो केमिस्ट्री खत्म करते हैं, फिजिक्स में आते हैं। हाँ भाई साहब आ जाओ। तो नेट चुंबकीय आघूर्ण होता है लौह चुंबकीय पदार्थों कहाँ चले गए? प्रत्येक इलेक्ट्रॉन युग्म के एक दूसरे के चुंबकीय आघूर्ण को निरस्त कर देता है, फलस्वरूप प्रत्येक परमाणु का नेट चुंबकीय आघूर्ण शून्य होता है। जब किसी प्रति चुंबकीय पदार्थ को किसी बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो इलेक्ट्रॉन के प्रत्येक युग्म इलेक्ट्रॉन की चक्कर गति विपरीत होने के कारण एक इलेक्ट्रॉन का कोणीय वेग बढ़ जाता है और दूसरे का कोणीय वेग घट जाता है। ये लाइन है तगड़ी वाली, ये नई लाइन है। जब किसी प्रति चुंबकीय आघूर्ण को किसी बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो इलेक्ट्रॉन के प्रत्येक युग्म के इलेक्ट्रॉनों की चक्रण गति विपरीत होने के कारण एक का कोणीय वेग बढ़ जाएगा, दूसरे का कोणीय वेग घट जाएगा। फलस्वरूप इलेक्ट्रॉन से संबद्ध धारा का मान बढ़ जाता है तथा दूसरे से धारा का मान घट जाता है। इस प्रकार प्रत्येक युग्म के इलेक्ट्रॉनों का परिणामी चुंबकीय आघूर्ण शून्य नहीं हो पाता, अतः प्रत्येक परमाणु में परिणामी चुंबकीय आघूर्ण प्रेरित हो जाता है, जिसकी दिशा बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की विपरीत दिशा में होती है। इस प्रकार चुंबकीय पदार्थ बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की विपरीत दिशा में थोड़ा सा चुंबकित हो जाता है। समझो, ये लाइन अब मेरे को दे दो, आ गई समझ में? चलो भाई बहुत सही। देखो यार, देखो देखो देखो, एक चुंबकीय क्षेत्र तुमने लगाया, बोलो हाँ। अब भैया एक में एक चुंबकीय क्षेत्र क्लॉकवाइज है और एक में क्या है, एंटी क्लॉकवाइज। मतलब एक जो है वो क्षेत्र का सपोर्ट करेगा और एक क्षेत्र का क्या करेगा, विरोध करेगा। बोलो हाँ।
यस सर
तो जो छप, ये जो इधर वाला सपोर्ट करेगा जो इधर वाला सपोर्ट करेगा, अपने चुंबकीय क्षेत्र में इसका चुंबकीय क्षेत्र एड ऑन हो जाएगा, हाँ या ना? और इसका चुंबकीय क्षेत्र क्या कर देगा, बढ़ा देगा। बोल लो, मान लो पहले दो था, इसका भी कितना था, दो था। बोलो हाँ। हमने बाहर से ताकत लगाई तीन तीन की, कितने की ताकत लगाई? बोलो आया समझ में नहीं आया। हमने बाहर से ताकत कितने की लगाई? तीन तीन की। तो दो प्लस तीन कितना हो गया अपना? पांच। और दो माइनस तीन, देखो भाई साहब अगर ये दो है तो ये माइनस दो है, समझो हाँ। अगर ये प्लस टू है तो ये क्या है? माइनस टू। और अपन ने ताकत कितनी लगाई? तीन की। तो माइनस टू प्लस थ्री, बोलो कितना बचा? वन। मतलब ये कितना है और ये कितना है? वन। मतलब दोनों चुंबकीय आघूर्ण अब जीरो नहीं हो सकते हैं, क्योंकि पांच में एक भिड़ेगा तो जीरो नहीं होगा। बोलो हाँ या ना? मतलब नेट चुंबकीय आघूर्ण क्षेत्र की दिशा में लगाए जाने पर बनेगा कि नहीं बनेगा? बनेगा कि नहीं बनेगा? फिर से सुनो, जब क्षेत्र अनुपस्थित था तो विपरीत चक्रण के कारण पूरे मटेरियल का चुंबकीय आघूर्ण कितना हो गया था? शून्य। बोलो आया समझ में? मगर जैसे ही क्षेत्र तुम लगाओगे तो एक का सपोर्ट होगा और एक का क्या होगा? विरोध होगा। बोलो हाँ। उसके कारण नेट चुंबकीय आघूर्ण शून्य हो जाएगा कि पैदा हो जाएगा? पैदा हो गया। नहीं आया समझ में? यार क्या कर रहे हो यार?
क्षेत्र को लगाने पर
ऑब्वियसली यार देखो एक बार बोलो, पहले पहले माइनस दो प्लस दो कितने थे?
ज़ीरो।
जीरो। पहले कितने थे? लड़ मरे थे। बोलो हाँ। अब भैया जैसे तुमने बाहरी चुंबकीय क्षेत्र लगाया तो यह बाहरी चुंबकीय क्षेत्र एक का क्या करेगा? सपोर्ट, और दूसरे का क्या करेगा? तो एक को बढ़ा देगा। बोलो हाँ। तो दो में तीन क्या हो गया? पांच। और एक को घटा दिया, दो में तीन कितना हो गया? एक। समझ में आया? तो पहले देखो टोटल दो माइनस दो कितना था क्षेत्र की अनुपस्थिति में? जीरो। जीरो था कि नहीं था? अब पांच और एक छह जुड़ जुड़ के छह हो गया कि नहीं हुआ? तो पहले मर गया था, अब क्या हो गया? जिंदा हो गया। आया समझ में कि नहीं आया? तो पहले बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में चुंबकीय आघूर्ण मर गया था, अब बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में चुंबकीय आघूर्ण क्या हो गया? पैदा हो गया। बोलो हाँ।
सर
हाँ। अब ये चुंबकीय आघूर्ण ऐसा होता है कि ये लगाए गए क्षेत्र की दिशा में विपरीत पैदा होता है। कैसा होता है?
लगाए गए
क्षेत्र की दिशा के अपोजिट। इसलिए जो आपका प्रतिचुंबकीय पदार्थ है वो क्षेत्र की तरफ नहीं जाता है। कहां जाता है? क्षेत्र के।
विपरीत।
देखा था ना एक्सपेरिमेंट में, देखा था ना, कोबाल्ट किधर भगा था? पास आया था कि दूर गया था?
भूल गया था।
कहां गया था? दूर गया, सॉरी बिस्मिथ, बिस्मथ कहां गया था? दूर गया था। याद है? याद है? कोगदे के ऊपर, थर्माकोल के ऊपर, कोगदा बोलते हैं हिंदी में, थर्माकोल के ऊपर, हाँ रख दिया, उसकी ट्रेन पीछे भागी थी पांच में।
यस सर पानी में बह गया।
हाँ ठीक है, चलो।
इस प्रकार प्रतिचुंबकीय पदार्थ जो होता है बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की विपरीत दिशा में थोड़ा सा चुंबकित हो जाता है। बोलो आ गया समझ में? आ गया समझ में?
Yes sir.
हाँ अगला। अगला लौह चुंबकीय पदार्थ क्या है?
लौ
आइए लौह चुंबकीय पदार्थ की प्रकृति का वर्णन करते हैं कि लौह चुंबकीय पदार्थ किस तरीके से काम करते हैं। क्वेश्चन है उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस। चुंबकत्व के परमाणु मॉडल के आधार पर लौह चुंबकत्व की व्याख्या कीजिए। ठीक है? चुंबकत्व के मॉडल के आधार पर लौह चुंबकत्व की व्याख्या कीजिए। अनुचुंबकीय पदार्थों की भांति लौह चुंबकीय पदार्थों के परमाणु एक छोटे छोटे चुंबक की भांति व्यवहार करता है, जिसका नेट चुंबकीय आघूर्ण कितना होता है? ज़ीरो। जैसे आपने देखा था, अनुचुंबकीय क्षेत्र में आधे कहीं इस तरफ़, आधे उस तरफ़। ऐसे लौह चुंबकीय क्षेत्र में भी बिल्कुल आधे इधर और आधे उधर, और मिलकर के चुंबकीय क्षेत्र कितना? ज़ीरो। चलो देखो भैया, ये अनुपस्थिति है। क्या है ये? अनुपस्थिति। ठीक है?
Yes sir.
अनुपस्थित अभी बी बराबर ज़ीरो, बाहर से कोई ताकत नहीं आई, मतलब बी बराबर कितना है? ज़ीरो। ये देखो ये कैसे रहेंगे, ये कुछ इस तरीके से थोड़े इधर, ठीक है, ये चले गए, ऐसे आ गए, थोड़े इधर। अब इतने सारे बनाने की ज़रूरत नहीं थी, वही अनुचुंबकीय वाला मॉडल ही ले लेता मैं। कुछ इधर जा रहे हैं और कुछ कहाँ जा रहे हैं? इधर जा रहे हैं। बोलो हाँ, तो दोनों लड़ गए। बोलो टोटल कितना?
Zero.
ऐसे ही इसमें कुछ इधर जा रहे हैं और कुछ इधर जाएँगे। बोलो लड़ गए, टोटल कितना?
Zero.
क्षेत्र अनुपस्थित है। क्षेत्र क्या है? अनुपस्थित है। अब क्या होता, आपने क्षेत्र लगाया, आपने क्या हुआ क्षेत्र, जैसे क्षेत्र लगाया एक तरफ़ बन गया नॉर्थ, एक तरफ़ बन गया, तो जैसे क्षेत्र लगाओगे तो ये सारे के सारे अपने आप को पहले अरेंज कर लेंगे। चलो बुलावा आया है, चुंबक ने बुलाया है, क्षेत्र ने बुलाया है, हो गया अरेंज, हो गया अरेंज, एक ही दिशा में सारे सारे अरेंज हो गए।
Yes sir.
देख लो भैया अपनी बुकलेट में, एक ही दिशा में सारे अरेंज हो गए। देख लिया, देख लिया, हाँ।
Yes sir.
अब भैया ये पैटर्न थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। अब ये पैटर्न क्या हो जाएगा, थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। उस चेंज होने का कारण मैं आपको बता देता हूँ कैसे चेंज होगा। पहले पढ़ लूँ जितना बता दिया। अनुचुंबकीय पदार्थों की भांति लौह चुंबकीय पदार्थों का प्रत्येक परमाणु एक छोटे चुंबक की तरह बाहर व्यवहार करता है, जिसे हम परमाणुवीय चुंबक कहते हैं, जिसका नेट चुंबकीय आघूर्ण कितना होता है? ज़ीरो, क्योंकि शुरू में एक इधर तो एक इधर। लौह चुंबकीय पदार्थों में एक जटिल अन्योन्य क्रियाएँ होती हैं, जिसके कारण परमाणुवीय चुंबक मिलकर के कई समूह बना देते हैं, जिसमें पर, जिसके प्रत्येक समूह में परमाणुवीय चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण एक ही दिशा में रेखित रहता है। परमाणु चुंबक के इन समूहों को डोमेन कहते हैं। देखो भैया, ये लोग क्या करते हैं, ये पार्टीबाजी कर लेते हैं कि एक दल वाले सारे एक तरफ आ जाओ, हाँ या ना, ये जो सारे एक दिशा वाले किस तरफ आ जाओ, एक तरफ।
Yes sir.
बोलो हाँ, मतलब ऐसे कि सारे जवान लोग बैठे हुए हैं, सोलह सौ, सत्रह सौ आर्मी के जवान है, वो बैठे हुए हैं।
Yes sir.
बोलो हाँ बैठे हुए हैं। तो पहले क्या था, प्रतिचुंबकीय में रैंडम थे, कोई जवान खाना खा रहा, कोई यहाँ पेपर पढ़ रहा, कोई कुछ कर रहा। ये लोग क्या करते हैं, ये कहते हैं ग्रुप बना लो। बोले एक काम करो, खाना वाले सारे एक साथ आ जाओ, पेपर वाले सारे एक कोने में पहुँच जाओ। तो तब भी पेपर वालों का मुंह उस तरफ रहेगा सबका, खाना वालों का मुंह इस तरफ रहेगा। बोलो हाँ, अब भी नेट चुंबकीय आघूर्ण क्या रहेगा, बस फर्क ये हुआ इकट्ठा हो गया। क्या हो गया ये इकट्ठा। इनके इकट्ठा का ये जो बंडल बनता है इसको बोलते हैं बेटा डोमेन। क्या बोलते हैं? डोमेन। हिंदी में भी इसको डोमेन बोलते हैं। तो देख लो लिखा है परमाणुवी चुंबक के इन समूहों को डोमेन कहते हैं। और बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में प्रत्येक डोमेन एक चुंबक की भांति व्यवहार करता है। बिल्कुल करेगा, क्योंकि भाई नॉर्थ साउथ एक तरफ हो गए हैं तो ये चुंबक की भांति व्यवहार करेगा, मगर जितना इधर है उतना उल्टे तरफ में है, तो इसका चुंबकीय आघूर्ण कितना होगा? जीरो। आ गया समझ में? अब ले आओ भैया बाह्य चुंबकीय क्षेत्र को, बी को ऑन करो। क्या करो? बी को अभी तक ऑफ था, अब क्या किया? ऑन कर दिया। तो बी को जैसे मैंने ऑन करा, बाहरी चुंबकीय क्षेत्र का प्रभाव पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? हाँ, ऑर्डर आ गया, सीधे हो जाओ, तो सबके सब क्या हो जाएंगे? अलाइन हो जाएंगे। क्षेत्र की दिशा में क्या हो जाएंगे? अलाइन। बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में विभिन्न डोमेन अनियमित रूप से अभिविन्यासित रहते हैं, अतः संपूर्ण डोमेन का परिणामी चुंबकीय आघूर्ण पहले कितना होता था? जीरो। अतः लौह चुंबकीय पदार्थ चुंबक की भांति व्यवहार नहीं करेगा। जब लौह चुंबकीय पदार्थ को किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो दो क्रियाएं हो सकती हैं। आइए देखते हैं दो क्रियाएं क्या क्या हो सकती है। पहला, सभी डोमेन इस प्रकार घूमने लगते हैं, जो उल्टे सुलटे थे सब अलाइन होकर क्षेत्र की दिशा में आ गए। आ गए। सभी डोमेन इस प्रकार से घूमने लगते हैं कि इनकी चुंबकीय आघूर्ण की दिशाएं बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के अनुदिश हो जाएं। ज्यों-ज्यों बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को बढ़ाया जाता है त्यों-त्यों अत्यधिक डोमेन चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में संरक्षित हो जाते हैं और लौह चुंबकत्व का मान बढ़ने लगता है। एक ऐसी स्थिति आती है कि संपूर्ण चुंबक डोमेन क्षेत्र की दिशा में संरेखित हो जाते हैं और इस स्थिति में लौह चुंबकत्व का मान सर्वाधिक हो जाता है। इसे लौह चुंबकत्व की संतृप्त अवस्था बोलते हैं। मतलब क्या हो गया? ये हो गया, ये हो गया, क्या हो गया? ये हो गया। बोलो आ गई बात समझ में? सारे के सारे एक ही दिशा में अलाइन हो गए तो चुंबकत्व का मान सबसे ज्यादा छू लिया, हाँ या ना? इसको बोलते हैं संतृप्त अवस्था। क्या बोलते हैं? अब भैया दूसरी परिस्थिति बनती है, कुंटे वाली परिस्थिति। देख लो, ये वाली परिस्थिति दिख रही है, ये वाली परिस्थिति देखो जरा क्या हो रहा है इसमें। इसमें हो क्या रहा है? डोमेन, दूसरी परिस्थिति, डोमेन की परिसीमाएं विस्थापित होने लगती हैं। जिन डोमेन का चुंबकीय आघूर्ण बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के समानांतर होता है उनका आकार बढ़ने लगता है, और जिन डोमेनों के चुंबकीय आघूर्ण क्षेत्र से अन्य दिशा में होते हैं उनका आकार घटने लगता है। मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि जो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र तुमने लगाया कुछ का तो सपोर्ट कर गया, कुछ का क्या कर गया? तो भैया जिनका सपोर्ट किया वो लंबे लंबे हो गए, बड़े हो गए, उनकी वैल्यू मर गई। उनकी वैल्यू क्या हो गई? और जिनका सपोर्ट नहीं किया, जो उल्टे थे, उनको क्या कर दिया उसने? कुचलना शुरू कर दिया। क्या कर दिया? कुचलना। क्योंकि भैया हमारा भी ऐसा है और आपका भी कैसा है? उल्टा है। बोलो हाँ। तो प्लस का छह और माइनस का दो, कितना बचा? चार बचा कि नहीं बचा? तो उनको उसी डायरेक्शन में कम कर दिया। बोलो आ गया समझ में? बस ये आपको याद करना है, ठीक है ना? तो
सर इसमें तो तीन चार दिखाई दिए।
देख लो ना आप, मैंने समझाने के लिए दो बनाया, तुम बना लो तीन चार समझाने के लिए, है?
मतलब सर जो ऊपर वाले हैं तो इस तरीके से।
ये मत सोचो कोई किस तरीके से है, बस तुम बना देना, जैसा मन करे वैसा बना देना। उसमें कोई ऐसा नहीं है कि ऊपर वाला ऐसा जाएगा, नीचे वाला ऐसा जाएगा, जिसको जहाँ मन करे बना देना, बट एक पैटर्न बड़ा कर देना और एक क्या कर देना छोटा। मतलब एक जगह हिस्से में चुंबकीय क्षेत्र का मान कम हो जाएगा और एक जगह हिस्से में चुंबकीय क्षेत्र का मान ज़्यादा हो जाएगा। बोलो आ गया समझ में? तो ये हो गया लौह चुंबक। तो एक लास्ट वाली लाइन फिर से पढ़ देता हूँ। डोमेन की परिसीमाएँ विस्थापित होने लगती हैं, जिसके कारण डोमेन का चुंबकीय आघूर्ण बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के समांतर होता है। सॉरी, जिन डोमेनों का चुंबकीय आघूर्ण बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के समांतर होता है, उन डोमेन का, डोमेनों का आकार बढ़ने लगता है। जिन डोमेनों का चुंबकीय आघूर्ण क्षेत्र से अन्य दिशा में होता है, उन डोमेनों का आकार घटने लगता है।
नहीं लगता
यार ये पहले डिब्बे बराबर बराबर थे, बोलो हाँ।
सर।
हाँ, अब कुछ का आकार बढ़ेगा, मतलब कुछ जो होगी फैल जाएगी, यहाँ तक आ जाएगी, और जिनका आकार छोटा होगा वो यहाँ तक सीमित हो जाएँगे। बस काफी है इतना, इतना बहुत है। बोलो आ गया समझ में? और देखो कौन सा क्वेश्चन नहीं बना। थर्टी थ्री, हाँ अभी बताया मैंने। बोलो आज मैंने शैथिल वक्र बताया कि नहीं बताया? बोलो। अरे बोल नहीं रहे हो यार। शैथिल वक्र बताया कि नहीं बताया? हाँ, इसको नहीं बताया लगता है मुकुल को।
सर मैं क्वेश्चन देख रहा हूँ पहले।
तैतीस, तैतीस बोला ना, पेज नंबर एक सौ सत्ताईस।
यस सर।
<clears throat> शैथिल वक्र बताया कि नहीं बताया? हाँ, तो शैथिल वक्र जितना मोटा होगा ऊर्जा क्षय उतना क्या होगा? ज्यादा। और शैथिल वक्र जितना कम होगा ऊर्जा क्षय उतना क्या होगा? कम होगा।
सर ऊर्जा क्षय होगी कि ऊष्मा क्षय होगी?
भैया जो ऊर्जा है वो किस रूप में जाएगी? बस यार तो बात एक ही है ना, ऊर्जा क्षय बोलो या ऊष्मा क्षय बोलो, ऊर्जा ऊष्मा के रूप में परिणित होगी, ठीक है।
यस।
चलो देखो, पहला चुंबकीय क्षेत्रों के शैथिल वक्र का महत्व बताइए। पहला, शैथिल वक्र के आकार व विमाओं से चुंबकीय पदार्थों के चुंबकीय गुणों का आकलन किया जा सकता है। मैंने बताया था कि अगर आकार मोटा है इसका मतलब ये कैसा होगा? स्थायी। बोलो हाँ। अगर उसका कर्व का आकार पतला है इसका मतलब ये कौन सा चुंबक बनेगा?
अच्छा
अस्थायी। तो भैया इसके आकार और इसके गुणों का अध्ययन किया जा सकता है। दूसरा, है ना? पहला, शैथिल्य हानि के कारण प्रति चुंबकीय प्रति चुंबकीय चक्र प्रति एकांक ऊर्जा में हानि शैथिल्य के क्षेत्रफल के तुल्य होती है। भैया, अब बोलोगे ऊर्जा कितनी होती है? याद करो। ऊर्जा बराबर मतलब जो ऊर्जा खराब होती है, यानी कि ऊष्मा,
हाफ़ एम
लॉस होने वाली ऊर्जा इक्वल टू यहाँ पर जो क्षेत्रफल निकलेगा उसका पत्ती का, जो आपका वक्र का क्षेत्रफल उसके बराबर होगी। वक्र का,
क्षेत्रफल।
समझ में आया? वही तो देख के बोला ना तुमने, जिसका क्षेत्रफल ज्यादा उसकी ऊष्मा क्या होगी? ज्यादा।
ज़्यादा निकलेगी।
तो मैथमेटिकली अगर आपको ऊष्मा निकालनी है तो इसको क्या निकालोगे? क्षेत्रफल ही तो निकालोगे। समझ गए? चौथा पॉइंट, अगला पॉइंट, नर्म लोहे की चुंबकीय प्रवृत्ति चुंबकशीलता तथा धारणशीलता इस्पात की तुलना में अधिक होती है, जबकि निग्राहिता प्रति चक्र शैथिल्य हानि इस्पात की तुलना में कम होती है। ये लो, पूछा क्या, बता क्या दिया इसने? नर्म लोहे की प्रॉपर्टी बता दी। क्या बता दी? नर्म लोहे की प्रॉपर्टी, जबकि शैथिल्य वक्र के बारे में पूछा था, अब बता दिया नर्म लोहे। भैया नर्म लोहा अपन पढ़ चुके हैं। नर्म लोहा क्या बनता बोलो, स्थायी कि अस्थायी? न, क्या हो गया? अस्थायी। नर्म लोहा क्या बनता है? अस्थायी। तो इसकी पत्ती का वक्र एरिया क्या होता है, कम या ज्यादा? कम, इसका कम होता है। बोलो हाँ। चुंबकशीलता ज्यादा होती है कि कम?
सर
ज्यादा। चुंबकशीलता क्या होती है? धारणशीलता क्या होती है?
कम।
निग्राहिता क्या होती है?
कम।
बस यही बता दिया उसने भी।
लेकिन सर इसमें तो लिखा है धारणशीलता इस्पात की तुलना में अधिक होती है।
धारणशीलता इस्पात की तुलना, भैया उसको कम कर लो, उसको कम कर लो। नर्म लोहे की भैया कम होती है।
लेकिन सर चुंबकशीलता भी कम होती है उसकी तुलना में इस्पात की तुलना में।
अरे क्यों कम हो जाएगी भाई?
सर इस्पात की तुलना में बराबर भी होगी।
कम होती है।
इस्पात की तुलना में तो कम होगी।
इस्पात का क्या बनेगा?
इस्पात का लौह चुंबक।
सर विद्युत चुंबक
एक मिनट, ए, हाँ, इस्पात की तुलना में अधिक लिखा है ना इसमें, और मैं क्या बोल रहा हूं, तो सही तो बोल रहे हैं हम दोनों, तो लिखो वही, और क्या, मैं वही तो कह रहा हूं, कम करो उसको।
यस सर। कम। यस सर। कम करना।
सर विद्युत चुंबक स्थायी चुंबक
हाँ, अस्थाई, विद्युत को स्थायी बना दोगे तो घंटी बजती नहीं रहेगी। बोलो क्र ऑन टुक ऑफ क्र ऑन, समझ में आया?
यही सर।
तो क्या चाहिए, स्थायी क्या अस्थाई?
अस्थाई।
वही विद्युत चुंबक कैसा होता है?
अस्थायी
अस्थाई। यार अस्थाई चुंबक को ही विद्युत चुंबक बोलते हैं, हाँ या ना?
Yes sir.
क्योंकि अस्थाई चुंबक किससे बनेगा? विद्युत से बनेगा ना।
यस
चलो हो गया, आ गया समझ में भाई, आ गया।
Yes sir. स्थायी को क्लोराइड टाइप का नहीं बना सकते।
बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं, जैसा मानो वैसा बना सकते हो, हैं।
प्रश्न क्रमांक एक, दीर्घ उत्तरीय। प्रश्न नंबर एक, क्या कह रहा प्रश्न? भूचुंबकत्व संबंधी निम्नलिखित प्रश्नों का उदाहरण दीजिए। एक सदिश को पूर्ण रूप से व्यक्त करने के लिए तीन राशियों की आवश्यकता होती है। उन तीन स्वतंत्र राशियों के नाम लिखे जो परंपरागत रूप से चुंबकीय क्षेत्र को व्यक्त करने के लिए प्रयुक्त होती हैं। भैया, मैंने आपको तीन चीजें पढ़ाई। पहला दिक्पात कोण, क्या पढ़ाया?
दिक्पात
दिक्पात कोण पढ़ाया ना, एंगल ऑफ डेक्लिनेशन, मतलब चुंबकीय यामोत्तर और भौगोलिक यामोत्तर कितने कोण पे मुड़ा हुआ है उसको क्या बोलते हैं? दिक्पात कोण। तो पहली चीज है दिक्पात कोण। दूसरा नमन कोण, पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र जो नेट चुंबकीय क्षेत्र है वो पृथ्वी के क्षैतिज घटक के साथ कितना कोण बना रहा है इसको क्या बोलते हैं? नमन कोण, हाँ या ना। और तीसरा पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक जिसको मैंने नाम दिया था बी हॉरिजॉन्टल, क्या नाम दिया था? Equal to B cos theta. बोलो याद आया? यस। तो तीन चीजें होती हैं जिनकी मदद से आप पूरे चुंबकीय क्षेत्र के बारे में बता सकते हो। बोलो क्लियर है? अगला, दक्षिण भारत में किसी स्थान पर नति कोण का मान लगभग 18 है। ब्रिटेन में आप इससे अधिक नति कोण की अपेक्षा करेंगे या ज्यादा? ले भैया ब्रिटेन, अरे भैया ब्रिटेन, लंदन, टीम इंडिया गई है लंदन खेलने। हाँ, जर्सी पहन के खेल रही कि नहीं खेल रही है? फुल बाकी शर्ट पहन के खेल रही कि नहीं खेल रही? इंडिया में आते बनियान पहन के खेलते हैं, बोलो हाँ। और क्रिस गेल की हालत देखो, पसीना चुआ है ना लेन, और वहाँ जर्सी पहन के खेल रहे हैं, बोलो हाँ। गेंद लगने से डरते हैं, लग ना जाए गेंद, बोलो हाँ। और बड़ी सर्द हवाएँ चलती हैं क्योंकि भैया पोल के पास में है, ध्रुव के पास में। और ध्रुव के पास में जाओगे तो थीटा बढ़ेगा कि घटेगा? बढ़ेगा, क्योंकि ध्रुव पे एग्जैक्टली कितना होता है? 90। क्या होता है? इक्वेटर पे, देशांतर पे, भूमध्य रेखा पे कितना होता है? जीरो, हाँ या ना? और जैसे जैसे जाते जाओ तो थीटा क्या होता था? बढ़ता जाएगा। बोलो हाँ या ना? क्लियर हुआ? तो यस, आंसर क्या होगा बताओ? ब्रिटेन में नति कोण का मान इंडिया की तुलना में ज्यादा होगा कि कम होगा?
ज़्यादा होगा।
ज्यादा होगा, क्योंकि ब्रिटेन ध्रुव के पास में है। बोलो आया समझ में ना? कितना अच्छा क्वेश्चन है यार ये, तुम लोग कह रहे हो टफ है, हैं? इतनी ठंड पड़ती है
पोल के पास ये कैसे पता करेंगे?
मानचित्र पढ़ो।
भैया, इसके लिए मानचित्र देखो। अब मैंने इसलिए बता दिया ठंड पड़ती है, और बर्फीले देश जो पास में होंगे वहां ठंड ज्यादा पड़ेगी।
पड़ेगी।
हैं, एक महीने दो महीने की गर्मी होती है ब्रिटेन में, बाकी पूरे समय क्या होती है? ठंड। किसी भी वेदर में वहां गर्मी नहीं होती, लगभग ठंड होती है, समझ गए ना? इसलिए ब्रिटेन के लोग बड़े गोरे चिट्टे अच्छे दिखते हैं, ठीक ना? अब यहाँ देख लो अपन काल भैरव, ठीक है ना? हाँ भाई साहब,
चले सर।
और क्या,
निवास करें एकाध सालों में।
ठीक है ना? यस,
एक साल
चलिए भाई साहब, एटमॉस्फेरिक कंडीशन का शरीर की कलर पर थोड़ा फर्क रहता है। अगला क्वेश्चन सी, यदि आप ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न शहर पर भूचुंबकीय रेखाओं का नक्शा बनाएं तो पृथ्वी के अंदर जाएंगी या इससे बाहर? भैया मेलबर्न शहर ये है हमारा क्या, भूमध्य रेखीय रेखा, भूमध्य रेखीय रेखा ही क्या है, बोलो हाँ।
Yes sir.
और इसको बोलते हैं इक्वेटर, इंग्लिश में पता नहीं, नो ये हेमिस्फीयर है। ऊपर की तरफ है उत्तरी गोलार्ध, बोलो हाँ।
Yes sir.
ऊपर की तरफ क्या है? और ये क्या भैया, दक्षिणी गोलार्ध, मगर उत्तरी गोलार्ध दक्षिणी गोलार्ध। यहां रखा चुंबक, बोलो हाँ। जहां दक्षिण है वहां कौन सा चुंबक है? नॉर्थ। और यहां क्या है? तो चुंबकीय रेखाएं कहां से कहां जाएंगी? नॉर्थ से साउथ की तरफ। तो कह रहा बताओ चुंबकीय रेखाएं निकलेंगी या अंदर जाएंगी? ध्यान से देखना, ग्लोब में निकाल करके ऑस्ट्रेलिया, समझ गए ना? तो ऑस्ट्रेलिया नीचे है, ऑस्ट्रेलिया कहां आता है? दक्षिणी गोलार्ध में। कहां आता है? दक्षिणी गोलार्ध में, समझ में आया? और ऑस्ट्रेलिया के बाजू में बैठा है न्यूजीलैंड, कहां बैठा है? हाँ, तो भैया ऑस्ट्रेलिया भी दक्षिणी गोलार्ध में है और ये भी कहाँ है? ये मतलब ऐसी पोजीशन पे ऑस्ट्रेलिया, देख लेना आप, समझ गए ना, जूम करके देखना मैप को। तो दक्षिणी गोलार्ध में है, तो बताओ यहां से चुंबकीय रेखाएं निकलेंगी या जाएंगी? निकलेंगी। आंसर पढ़ो। ऑस्ट्रेलिया का मोर मेलबर्न शहर दक्षिणी गोलार्ध में है। पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का उत्तरी ध्रुव दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, अतः मेलबर्न शहर पर, मेलबर्न शहर पर चुंबकीय रेखाएं क्या होंगी? बाहर की तरफ निकलेंगी। बोलो आया समझ में? कोई दिक्कत? मेलबर्न शहर पर चुंबकीय रेखाएं जो होंगी निकलेगी। चलो आगे आ जाओ, अगला देखा है, देख लेना। अगला क्वेश्चन डी, एक चुंबकीय सुई जो ऊर्ध्वाधर तल में घूमने के लिए स्वतंत्र है, यदि भूचुंबकीय उत्तर या दक्षिणी ध्रुव पर रखी होगी तो यह किस दिशा में संकेत करेगी? ले भैया, भूचुंबकीय ध्रुव पे धर दिया चुंबकीय सुई को लाके, लो सुई क्या हो जाएगी? एकदम सीधी। क्या हो जाएगी? एकदम सीधी। तुमने ध्रुव पे ही रख दिया तो जो ध्रुव का, ध्रुव का नॉर्थ होगा वो किसको पकड़ लेगा? साउथ को। आया समझ में ना? तो आंसर क्या है? भूचुंबकीय उत्तर या दक्षिण ध्रुव में पृथ्वी के क्षेत्र में ठीक ऊर्ध्वाधर होता है, अतः ऊर्ध्वाधर तल में घूमने वाली चुंबकीय सुई ध्रुव पर क्या हो जाएगी? सीधे ऊर्ध्वाधर दिशा में हो जाएगी। बोलो आया समझ में? कोई दिक्कत? आ गया समझ में? नहीं आया? हाँ, ई वाला क्वेश्चन, यह माना जाए कि पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र लगभग चुंबकीय द्विध्रुव के जैसा है जो पृथ्वी के केंद्र पर रखा है, जिसका द्विध्रुव इतना है, कोई ढंग सुझाइए जिससे इस संख्या के परिमाण की कोटि जांच की जा सके। हाँ भाई साहब, तो भैया ये कह रहा है कि पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र निकालो, पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र निकालो, समझ में आया?
निकालो। Yes
तो भैया अपन मान लो सतह पे रहते हैं, बोलो हाँ, हाँ या ना? अपन कहाँ रहते हैं? सतह पे। अपन अंदर तो घुस के रहते नहीं है, चुंबक के बाजू में तो बैठते नहीं अपन। अपन कहाँ रहते हैं? सतह पे, बोलो हाँ। तो सतह पे कहीं पे भी निकालोगे, यहां से परपेंडिकुलर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? लंबवत पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? तो बताओ कौन सी स्थिति हुई, अक्षीय या निरक्षीय? कौन सी स्थिति हुई? निरक्षीय। और निरक्षीय स्थिति का चुंबकीय क्षेत्र B equal to mu naught upon into कितना?
एम अपॉन आर का क्यूब, हाँ या ना? एम अपॉन आर का क्यूब।
क्यू।
एम दिया कि नहीं दिया? देखो क्वेश्चन में एम दिया कि नहीं दिया? दिया है।
स्मॉल एम दी है।
एम दिया कि नहीं दिया है? हाँ। आर पृथ्वी की त्रिज्या आर बराबर कितने किलोमीटर? चौसठ सौ किलोमीटर। बोलो हाँ। किलोमीटर को ब्रेक कर लो, हजार आएगा, और तीन जीरो ये, दो जीरो ये, हाँ या ना? और अगर डेसिमल में तोड़ दो, छह पॉइंट चार इंटू टेन की पावर सिक्स कितने मीटर? आया समझ में? नहीं आया?
आ गया
चलो रख करके निकालो जल्दी से, जल्दी करो, जल्दी करो।
सर यहाँ स्मॉल एम दी है क्या
क्या होगा तुम बताओ, क्या होगा? क्या होगा? स्मॉल एम क्या होगा ये पूछ रहे हैं भाई साहब। स्मॉल एम क्या होगा?
चुंबकीय वो प्राबल्य।
हाँ स्मॉल एम नहीं, वो कंफ्यूज करने को दे रखा है। यूनिट देखो बेटा, यूनिट, यूनिट देखो। जो हमारा फॉर्मूला होता है यहाँ पे कैपिटल एम आता है। क्या आता है? कैपिटल एम आता कि नहीं आता?
यस सर।
हमारे फॉर्मूले में यहाँ पर क्या आता है? कैपिटल एम। कैपिटल एम मतलब चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, चुंबकीय द्विध्रुव तो डायरेक्ट दे रखा है ना, मस्त रखो। और लिखा भी हुआ है चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, जिसका चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण। मैं नहीं सॉल्व कराऊँगा, जल्दी इस कॉपी में सॉल्व करो भैया, जल्दी सॉल्व करो। देख लिया मेलबर्न? क्यों भाई युगल, मुकुल?
सर वो अर्थ मैप नहीं है वो मतलब Yes sir.
आज उसमें अर्थ में देखना पड़ेगा ना। हम्म, Melbourne Australia southern hemisphere में, नीचे की तरफ है।
नक्शा
चलिए आखिरी सवाल देखो भाई, आखिरी सवाल कह रहा है भूगर्भ शास्त्रियों का मानना है कि मुख्य एनएस चुंबकीय ध्रुवों के अतिरिक्त पृथ्वी का सतह पर एक और स्थानीय ध्रुव है जो विभिन्न दिशाओं में विन्यस्त हैं। ऐसा होना कैसे संभव? देखो यार, मैंने जो आपको भूचुंबकत्व का मेन रीजन बताया है, सुन लो, जो मैंने तुमको भूचुंबकत्व का मेन रीजन बताया वो मैंने बताया कि पृथ्वी के कोर में पिघली हुई धातु हैं, बोलो हाँ, जिनके कारण ये चुंबकीय क्षेत्र डेवलप हो रहा, बोलो हाँ।
Yes sir.
अब भैया ऐसा भी तो है कि पृथ्वी की भू परपटी में, क्रस्ट में कई जगह पर लोहे के भंडार हैं, बोलो हाँ, कई जगह एल्यूमिनियम के भंडार हैं, कई जगह सोने के भंडार हैं, बोलो हाँ। तो वो भी, उसके भी तो अणु घूमेंगे, मतलब इनके भी छोटे छोटे चुंबक बन सकते, बन सकते कि नहीं बन सकते? तो भूगर्भ शास्त्रियों का मानना है कि पृथ्वी के मुख्य चुंबकीय क्षेत्र के अलावा कुछ अलग भी चुंबकीय क्षेत्र के जोन हैं, तो उनका कारण क्या हो सकता है? वहाँ पर पाई जाने वाली धातुओं की खदानें। क्या हो सकता है? धातुओं की खदानें।
खदान
तो भैया पढ़ता हूं मैं आंसर। पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र लगभग चुंबकीय द्विध्रुव क्षेत्र है। चुंबकित खनिज भंडारों के कारण स्थानीय चुंबकीय ध्रुव हो सकते हैं। मतलब जहाँ पर चुंबकित खनिज ध्रुव हैं वहाँ पर स्थानीय चुंबकीय ध्रुव हो सकते हैं। जैसे अपना लद्दाख वाला मैग्नेटिक हिल्स, Ladakh की मैग्नेटिक हिल्स, तो वहाँ पर भैया अलग से चुंबकीय चुंबकीय पदार्थ की भंडार है, इसलिए वहाँ का मैग्नेट जो होता है खींचता है।
Yes sir.
वहाँ के जो ओर से निकलती हैं, अयस्क हैं, क्या करते हैं, गाड़ी को खींचते हैं। मतलब सपाट खड़ी चढ़ाई है ऐसी, और यहाँ पर आपने टोयोटा लगा दी, हाँ या ना, तो टोयोटा आपको पीछे जानी चाहिए कि नहीं जानी चाहिए?
Yes sir.
Toyota यानी गाड़ी बड़ी वाली, Gamma Toyota जो भी है, ट्रैक्टर फैक्टर, तो भैया ये आगे की तरफ खींचती है, ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ नहीं खींचेगी।
Yes sir.
कहाँ खींचेगी?
ऊपर के
आगे की तरफ। और जब उतारोगे, जब उतारोगे तो अगर आप न्यूट्रल करके छोड़ दोगे तो गाड़ी नीचे नहीं भागेगी, गाड़ी वहीं पर खड़ी रहेगी, समझ गए ना, या ऊपर खींचेगी। समझ में आया? तो ऐसा क्यों, मतलब पीछे से कोई खींच रहा है, पीछे से कोई खींच रहा है, ये कहलाती है मैग्नेटिक हिल्स। क्या कहलाती है?
मैग्नेट।
मैग्नेटिक हिल्स। समझ में आ गया?
भूत का आ रहा था नो सर।
कोई दिक्कत? भूत नहीं है भाई, चुंबक है।
ये क्या रहा Yes sir.
आ गया समझ में? चलो,
यदि पृथ्वी की कोर में पिघली हुई धातुएँ हों, यदि वो जम जाएँ, थोड़ा चुंबकीय क्षेत्र अधिक हो सकता।
हाँ हाँ, जमने पर चुंबकीय क्षेत्र अधिक, देखो भाई आप क्या है कि अगर चुम पिघली हुई धातुएँ हैं तो उनके जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो किस मोड में है? एक्साइटेड मोड में है, बाहर हैं। क्या है? बाहर हैं। अगर ठंडा होगा तो वो बाहर नहीं जाएँगे, वो कहाँ आएँगे? अंदर आएँगे। कहाँ आएँगे? मतलब फ्री इलेक्ट्रॉनों की संख्या में क्या आ जाएगी? कमी आ जाएगी। क्या आ जाएगी? कमी आ जाएगी। और गलित अवस्था में आयन भी बनते हैं। क्या बनते हैं?
हाँ।
आयन। फ्री इलेक्ट्रॉन एक अलग बात है, ऊपर से क्या बन गए? आयन। गलित अवस्था में क्या बन जाते हैं? जो लगातार चुंबकीय क्षेत्र को बढ़ा रहे हैं। समझ गए ना? तो चुंबकीय क्षेत्र बढ़ेगा नहीं, चुंबकीय क्षेत्र कमेगा। बोलो आगे समझ में?
सब ताप बढ़ाने से चुंबकीय
देखिए बहुत अच्छा सवाल है, पहला क्वेश्चन देखिए, एक चुंबक है, देखो बच्चों समझो, अगर इसके ध्रुव प्राबल्य है एम, ध्रुव प्राबल्य क्या है? अभी तक इसके बीच की दूरी को हम क्या मानते थे? इसलिए मानते थे क्योंकि हमारी जिंदगी में आराम रहे। बीच में जीरो मान लो, आधा एल और आधा, तो चुंबकीय आघूर्ण होता था M two M into two L. बोलो हाँ।
Yes sir.
अगर मैं इसको एल ले लूं तो फर्क कितना बढ़ जाएगा? ये हो जाएगा एल बाई टू और ये हो जाएगा, और इस समय चुंबकीय आघूर्ण क्या आ जाएगा?
L by M into L by
M into L, क्योंकि प्रभावकारी लंबाई अभी क्या है? एल है, और ऊपर क्या माना है? टू एल। मतलब कुल मिला के हो ये रहा है कि अगर आप एक मीटर ले रहे हो, एक मीटर दोनों के बीच की दूरी, तो यहां लिख दोगे two into zero point five, बोलो हाँ, बनेगा क्या?
yes sir.
एक बनेगा क्या?
एक
और इसमें डायरेक्टली लिख दोगे एम इंटू एक, एम इंटू, फर्क पड़ा क्या? मतलब आपके विचार जैसे भी हों वैसा मान सकते हो। आ जाओ क्वेश्चन आ जाओ। एक चुंबकीय तार, बेटा देखो, एक चुंबकीय तार जिसका आघूर्ण एम है, चुंबकीय तार जिसका आघूर्ण क्या है? ये ले लो भैया, ये चुंबक का तार है, इसका आघूर्ण क्या है? कैपिटल एम बराबर स्मॉल एम इंटू इंटू एल कितना? एल मैंने ध्रुवों के बीच की दूरी कितनी मान ली? एल स्मॉल एल ले लूँ? चलो ले लिया स्मॉल एल हाँ या ना? अब कह रहा है इसको एक सिरे से एक तिहाई दूरी पर, इसके एक सिरे से एक तिहाई दूरी पर एल आकार में मोड़ दिया जाता है। कितने आकार में?
एल आकार।
एल आकार में। ये टोटल दूरी कितनी है? एल एक तिहाई कितनी होगी? एल बाई थ्री। इसको पकड़ के यहाँ से मैंने तार को मोड़ दिया ऊपर। तो देखो भैया नया चुंबक क्या बन गया। ये दूरी कितनी बोलो?
L by
और ऊपर की तरफ़ नई वाली दूरी कितनी?
Two L
to L by three. बोलो हाँ।
yes sir.
नीचे एल बाई थ्री, एक तिहाई, ऊपर दो तिहाई। बोलो हाँ। जुड़ करके हो गए तीन तिहाई। L by three plus two L by three मतलब थ्री एल बाई थ्री। बोलो हाँ।
Yes sir.
Three से थ्री, तीन तिहाई मतलब सिंगल तार, पूरा तार बन गया, कोई दिक्कत नहीं है।
Cancel.
बोलो हाँ। पहले चुंबकीय ध्रुव यहाँ था, बोलो हाँ। और क्या था? यहाँ था। चुंबकीय ध्रुव का परिमाण कितना था? एम। कितना था? एम। अब कहाँ बैठेगा? यहाँ बैठेगा, बोलो हाँ।
Yes sir.
अब कहाँ बैठेगा? ये बैठेगा यहाँ, बोलो हाँ।
Yes sir.
मगर चुंबकीय लंबाई पहले जो सीधे जा रही थी, अब विस्थापन ये बनेगा कि नहीं बनेगा?
Yes sir.
बनेगा कि नहीं बनेगा? तो इसको मान लिया एक्स। क्या मान लिया? प्रभावकारी लंबाई यही बनेगी कि नहीं बनेगी? प्रभावकारी लंबाई यही बनेगी कि नहीं बनेगी? इसको मान लिया एक्स। पाइथागोरस थ्योरम जिंदाबाद। एक्स का स्क्वायर बराबर L square by nine, four L square by कितना?
Nine
Nine. Two L by three का whole square, four L square by nine. ठीक है, नौ नौ एलसीएम, ऊपर कितना? पाँच, पाँच एल स्क्वायर बाई कितना?
नौ
स्क्वायर हटेगा, रूट लगेगा, एल बराबर अंडर रूट पाँच एल बटे कितना? नौ, तीन, पाँच एल बटे तीन आ गया।
तीन हजार।
अब चलो नया चुंबकीय आघूर्ण निकालना है। एम डैश बराबर ध्रुव प्राबल्य बोलो कितना? एम, और नई वाली चुंबकीय लंबाई कितनी? Under root five L by three, बोलो हाँ या ना? चलो भाई under root five upon three कर दिया, और यहाँ पे एल इंटू कितना? एल इंटू एम पुराने जमाने में क्या था? कैपिटल एम, मतलब नया वाला चुंबकीय आघूर्ण बराबर अंडर रूट पाँच बटे तीन गुना हो जाएगा किसका? पुराने वाले चुंबकीय आघूर्ण का। बोलो बढ़ गया कि घट गया? घट गया। क्या हो गया? घट गया। क्यों घट गया? देखो ध्यान से भैया, रूट पाँच की वैल्यू होती है टू पॉइंट टू फाइव, बोलो हाँ, और थ्री की वैल्यू थ्री होती है। टू पॉइंट टू फाइव में थ्री का डिवाइड करोगे, बोलो एक से ज़्यादा या एक से कम?
एक से कम।
एक से कम आएगा। क्या आएगा? एक से, मतलब जीरो पॉइंट कुछ कुछ, तो जीरो पॉइंट कुछ कुछ एम मतलब घट गया ना, पहले तो एम था, हाँ या ना? नोट कर लो।